नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Dhamaka GK पर। दोस्तों आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ राजनीतिक सिद्धांत Poltical Theory के पार्ट ई, जिसके अंतर्गत संप्रभुता एवं बहुलवाद से संबंधित महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्नों को हम करेंगे। सभी प्रश्नों के उत्तर आपको विस्तार पूर्वक देखने को मिलेंगे। दोस्तों मैंने अपनी पिछली वीडियो में राजनीतिक सिद्धांत के पार्ट ए, बी, सी और डी में चार सौ पिचासी प्रश्नों तक कंप्लीट करवाए हैं। इन सभी प्रश्नों को आप उन वीडियो में जाकर देख सकते हैं। सभी वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप उन वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि सभी वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को लेकर ही बनाई गई हैं और ये आपके एग्जाम के लिए उपयोगी साबित होंगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं पार्ट ई की तरफ। और पार्ट ई का जो प्रश्न है चार सौ छियासी प्रश्न शुरू है। किसने कहा कि संप्रभुता का अधिवास निश्चित मानव श्रेष्ठ में होता है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी ऑस्टिन। ऑस्टिन ने संप्रभुता की धारणा का प्रतिपादन किया जो इस प्रकार है: यदि कोई निश्चित उच्च सत्ताधारी व्यक्ति जो स्वयं किसी उच्च सत्ताधारी की आज्ञा पालन का व्यस्त नहीं है, किसी समाज के अधिकांश भाग से अपने आदेशों का पालन कराता है, तो इस समाज में वह उच्च सत्ताधारी व्यक्ति प्रभुत्व शक्ति संपन्न होता है तथा वह समाज उस उच्च सत्ताधारी सहित एक राजनीतिक और स्वतंत्र समाज होता है। ऑस्टिन के अनुसार संप्रभुता किसी मानव श्रेष्ठ में हो सकता है, किंतु यह आवश्यक रूप से निश्चित होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास चार सौ सतासीवां प्रश्न, बहुलवादी पक्षधर हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन सी राज्य की शक्ति कम करने के लिए। इसका विस्तार रूप हम देख लेते हैं। बहुलवादी राज्य की निरंकुश सत्ता का तो खंडन करते हैं, लेकिन अराजकतावाद या साम्यवाद की तरह वे उसको समूल नष्ट करने के पक्ष में नहीं है। राज्य का अंत करने के स्थान पर वे राज्य की शक्तियों को सीमित करना चाहते हैं। बहुलवादी अन्य संघों की अपेक्षा राज्य को प्राथमिकता देने के लिए तो तैयार हैं, क्योंकि राज्य के द्वारा संघों के विवादों को सुलझाने के लिए मध्यस्थ के रूप में कार्य किया जाएगा, किंतु वे राज्य को उस उग्र तथा निरंकुश रूप में स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है जिसका प्रतिपादन एकत्ववादी विचारकों द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, विधिक और राजनीतिक संप्रभु के मध्य के भेद पर जोर दिया है किसने? तो इसका आंसर ऑप्शन सी डाइसी। विधिक और राजनीतिक संप्रभु के बीच डाइसी ने अंतर किया है। डाइसी के अनुसार वैध संप्रभुता कानून बनाने वाली वह शक्ति है जो अन्य किसी भी कानून या विधि से मर्यादित नहीं होती है। और डाइसी का विचार है कि जिस संप्रभु को वकील लोग मानते हैं उसके पीछे एक दूसरा संप्रभु रहता है। इस संप्रभु के सामने वैधानिक संप्रभु को सिर झुकाना ही पड़ता है। जिसकी इच्छा को अंतिम रूप में राज्य के नागरिक मानते हैं वही राजनीतिक संप्रभु है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, लोकप्रिय संप्रभुता की अवधारणा का प्रतिपादन किया किसने? तो इसका आंसर ऑप्शन डी रूसो ने। लोकप्रिय संप्रभुता की अवधारणा का प्रतिपादन रूसो ने किया है। लोकप्रिय संप्रभुता का अर्थ है जनता अंतिम और सर्वोच्च शक्ति का स्वामी तथा सारी शक्तियों का स्रोत है। अतः जब हम यह स्वीकार करते हैं कि राजनीतिक संप्रभुता सर्वसाधारण में निहित है तो उसे लोकप्रिय संप्रभुता संप्रभुसत्ता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, ऑस्टिन का संप्रभुता का सिद्धांत डैश पर आधारित है। तो इसका आंसर ऑप्शन ए, बल पर। ऑस्टिन का तर्क है कि कानून नियम है जिसे वह एक प्रकार के आदेश के रूप में परिभाषित करता है। अधिक सटीक रूप से कहें, कानून एक स्वतंत्र राजनीतिक समाज के सदस्यों द्वारा जारी किए गए सामान्य आदेश हैं और गैर अनुपालन की स्थिति में सजा या अन्य प्रतिकूल परिणामों प्रतिबंध के विश्वसनीय खतरों द्वारा समर्थित है। अर्थात लोग कानून का पालन भय बल के कारण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से किस विचारक ने एक सर्वशक्तिमान संप्रभु का विचार दिया है? तो इसका आंसर है option B, Thomas Hobbes. Thomas Hobbes ने एक सर्वशक्तिमान संप्रभु का विचार प्रतिपादित किया। हॉब्स के अनुसार संप्रभुता सर्वोच्च शक्तिशाली, असीमित, अदेय, निरंकुश एवं अविभाज्य है। हॉब्स ने राज्य को पूर्ण सत्तावादी मानते हुए कहा है कि संप्रभु का आदेश ही विधि है। हॉब्स की प्रमुख रचनाएं हैं लेवियथन अंग्रेजी भाषा में रचित सोलह सौ इक्यावन में, डी कॉर्पोरे 1655 लैटिन भाषा में और Elements of Law Natural and Politics 1650 Hobbes की ये प्रथम रचना रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से किसका यह वक्तव्य है? संप्रभुता नागरिकों और प्रजाजनों के ऊपर विधि द्वारा अमर्यादित राज्य की सर्वोच्च शक्ति है। तो इसका answer option A, Jean Bodin. Jean Bodin के अनुसार सामाजिक जीवन के अन्य संगठनों की तुलना में राज्य का विशेष लक्षण उसकी संप्रभुता है। संप्रभुता की परिभाषा बोंदा ने इन शब्दों में की है। संप्रभुता नागरिकों और प्रजाजनों के ऊपर एक सर्वोच्च शक्ति है जो विधियों द्वारा मर्यादित नहीं की जा सकती है। इसका तात्पर्य है कि राजा अपने नागरिकों और प्रजाजनों पर किसी प्रकार का कोई भी कानून बनाने का अधिकार रखता है। वह उन्हें मनचाहे आदेश दे सकता है और अपने प्रदेश में जैसी चाहे वैसी व्यवस्था कर सकता है। इन विषयों के संबंध में उस पर किसी कानून या नियम का प्रतिबंध नहीं है। उसकी इच्छा ही सबसे बड़ा कानून है, उसकी शक्ति सर्वोच्च है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास चार सौ तिरानवे प्रश्न, प्रभुसत्ता के कानूनी सिद्धांत के प्रतिपादन का श्रेय दिया जाता है किसे? तो इसका आंसर ऑप्शन डी, ऑस्टिन को। संप्रभुता के वैधानिक सिद्धांत का सर्वोत्तम विश्लेषण जॉन ऑस्टिन ने 1832 में प्रकाशित अपनी पुस्तक लेक्चर्स ऑन जूरिस्प्रूडेंस में किया है। वह मानता है कि राज्य एक कानूनी व्यवस्था है जिसमें एक सुनिश्चित प्राधिकार शक्ति का सर्वोच्च स्रोत होता है। ऑस्टिन हॉब्स और बेंथम के विचारों से बहुत अधिक प्रभावित था और उसका विचार था कि उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश ही कानून होता है।
लॉक को सीमित प्रभुसत्ता का जनक कहा जाता है और बोंदा राजनीतिक चिंतन के क्षेत्र को बोंदा की सबसे बड़ी और विशिष्ट देन उसकी संप्रभुता विषयक सिद्धांत ही है। संप्रभुता की परिभाषा बोंदा ने इन शब्दों में की है। संप्रभुता नागरिकों और प्रजनों के ऊपर एक ऐसी सर्वोच्च शक्ति है जो विधियों द्वारा मर्यादित नहीं की जा सकती है। और नोट करने योग्य है, जॉन ऑस्टिन की प्रसिद्ध रचना लेक्चर्स ऑन जूरिप्रूडेंस 1832 जो थी वो the philosophy of positive law के नाम से भी जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किंतु प्रत्येक व्यक्ति जानता है कि संसद राजा को ऑस्टिनवादी अर्थ में प्रभुसत्ता संपन्न संस्था समझना असंगत है, यह कथन किसका है? तो इसका आंसर होगा option B Laski. H J Laski का कथन है कि प्रत्येक व्यक्ति जानता है कि संसद राजा को ऑस्टिनवादी अर्थ में प्रभुसत्ता संपन्न संस्था समझना असंगत है। लॉस्की ने लिखा है कि राज्य अपने समस्त स्वरूप में सर्वशक्तिमान नहीं हो सकता, क्योंकि बाहरी मामलों में वह अन्य राज्यों के अधिकारों से और आंतरिक क्षेत्र में स्वयं की प्रकृति तथा अपने सदस्यों के व्यक्तिगत अधिकारों से सीमित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास चार सौ पिचानवे प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक बहुलवादी विचारक नहीं है? तो इसका answer option B John Austin. John Austin बहुलवादी विचारक नहीं है। जॉन ऑस्टिन इंग्लैंड का विधि शास्त्री था जिसने 1832 में प्रकाशित अपनी पुस्तक लेक्चर्स ऑन जूरिस्प्रूडेंस में प्रभुसत्ता के एकलवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जबकि G D H Cole, E Barker और एच जे लॉस्की बहुलवादी विचारक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किसने विचार दिया था कि चूंकि समाज का स्वरूप संघात्मक है इसलिए सत्ता का स्वरूप भी संघात्मक होना चाहिए? तो इसका आंसर ऑप्शन ए लॉस्की। बहुलवादियों के अनुसार वर्तमान समय में समाज की स्थिति इस प्रकार की है कि अकेला राज्य मानवीय जीवन की विविध आवश्यकताओं की पूर्ति में असमर्थ है। व्यक्ति अपनी विविध आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सामाजिक, वैज्ञानिक, राजनैतिक, सांस्कृतिक, धार्मिक एवं आर्थिक अनेक प्रकार के समुदाय बनाता है और मनुष्य के बहुमुखी विकास के लिए आवश्यक है कि मानव जीवन के विविध पक्षों से संबंधित समुदायों को राज्य एवं अन्य समुदायों के हस्तक्षेप से स्वतंत्र रहकर कार्य करने का अवसर मिले। लास्की के शब्दों में आवश्यकताओं की दृष्टि से पूर्ण होने के लिए सामाजिक संगठन के ढांचे का स्वरूप संघीय होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलवादी महत्व देते हैं, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी समूह और संगठनों को। बहुलवादी समूह एवं संगठनों को महत्व देते हैं। बहुलवादी अन्य समुदायों को भी आवश्यक एवं अप्राकृतिक मानते हैं, जैसे कि राज्य। इन समुदायों का प्रादुर्भाव स्वतः एवं स्वभावतः होता है। वे राज्य द्वारा निर्मित नहीं होते और न ही वे अपने अस्तित्व के लिए उसकी इच्छा पर ही अवलंबित होते हैं। राज्य की तरह वे भी राज्य की तरह वे भी अपने क्षेत्रों में सर्वोपरि है। इस प्रकार बहुलवाद वह मत और सिद्धांत है जिसके अनुसार समाज में एक प्रभुसत्ता संपन्न सर्वोच्च सत्ताधारी राज्य के स्थान पर अपने अपने क्षेत्र में स्वतंत्र एवं राज्य के समकक्ष अनेक समुदायों के अस्तित्व का प्रतिपादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, क्योंकि समाज संघीय है इसलिए सत्ता भी संघीय होनी चाहिए, यह किसने कहा था? तो इसका answer option B Laski. Laski, MacIver, Barker आदि बहुलवाद के समर्थक समर्थक हैं। ये राज्य की संप्रभुता शक्ति का विरोध करते हैं और समाज को एक संघात्मक इकाई मानते हैं। इसी संदर्भ में लास्की का कहना है कि क्योंकि समाज संघीय है इसलिए सत्ता भी संघीय होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से संप्रभुता की कौन सी विशेषता त्रुटिपूर्ण सूचीबद्ध है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी विभाज्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी ऑस्टिन। ब्रिटिश न्यायविद जॉन ऑस्टिन को संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत का प्रतिपादक माना जाता है। इसे संप्रभुता का एकलवादी सिद्धांत भी कहा जाता है। लेक्चर्स ऑन ज्यूरिस्प्रूडेंस ऑस्टिन की मुख्य रचना है। संप्रभुता सिद्धांत के जनक बोंदा माने जाते हैं। रूसो को लोकप्रिय संप्रभुता का प्रतिपादक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 501 प्रश्न, वैध संप्रभु वह निश्चित सत्ता है जो राज्य के सर्वोच्च आदेशों को वैध रूप से व्यक्त कर सके। वह सत्ता जो दैवीय कानून, नैतिक सिद्धांतों तथा जनमत की उपेक्षा कर सके। यह परिभाषा किसने दी? तो इसका answer option C Garner. Garner के अनुसार वैध संप्रभु वह निश्चित सत्ता है जो राज्य के सर्वोच्च आदेशों को वैध रूप में व्यक्त कर सके। वह सत्ता जो दैवीय कानून, नैतिक सिद्धांतों तथा जनमत की उपेक्षा कर सके। गिलक्राइस्ट के अनुसार राजनीतिक संप्रभुता किसी राज्य में उन प्रभावों का समग्र योग है जो कानून के पीछे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा एक लक्षण संप्रभुता का नहीं है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी विभाज्यता। प्रभुसत्ता के लक्षण। प्रभुसत्ता एक पूर्ण और असीम शक्ति है। राज्य के बाहर भी अपने राज्य के संदर्भ में उसे सर्वोच्च माना जाता है। सार्वभौमिकता। प्रभुसत्ता राज्य के भीतर सभी व्यक्तियों, संस्थाओं तथा अन्य वस्तुओं, किसी राज्य के भीतर गुजरती हुई विदेशी सेनाएं, व्यापारिक प्रतिनिधि तथा राजनयिक को राज्य के अधिकार क्षेत्र से प्राप्त उन्मुक्तियां आदि। अदेयता। राज्य स्वयं को नष्ट किए बिना प्रभुसत्ता को बिना किसी दूसरे को नहीं सौंप सकता। प्रभुसत्ता को त्यागना आत्महत्या के समान है। स्थायित्व। प्रभुसत्ता उतनी ही स्थायी है जितना कि स्वयं राजा। सरकारों के बदलते रहने पर भी प्रभुसत्ता राज्य की भांति स्थायी होती है, क्योंकि प्रभुसत्ता के अंत का अर्थ है राज्य का अंत। और विभाज्यता है, प्रभुसत्ता संप्रभुता का लक्षण नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत का समर्थक नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी बोंदा। संप्रभुता के एकलवादी सिद्धांत के समर्थक बोंदा, हॉब्स, लॉक, रूसो, ऑस्टिन इत्यादि है। इनके अनुसार संप्रभुता का निवास स्थान राजा शासक के पास है और ये संप्रभुता में विभाजन स्वीकार नहीं करते हैं। बहुलवादी विचारधारा के अनुसार राज्य सत्ता संप्रभु एवं निरंकुश नहीं है। समाज में विद्यमान अन्य अनेक समुदायों का अस्तित्व राज्य सत्ता को सीमित कर देता है। व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए केवल राज्य की ही सदस्यता स्वीकार नहीं करता, बल्कि राज्य के साथ साथ दूसरे अनेक समुदायों और संघों की सदस्यता भी स्वीकार करता है। ऐसी स्थिति में एकमात्र राज्य को संपूर्ण सत्ता प्रदान नहीं की जा सकती है। बहुलवादी विचारधारा का समर्थन करने वाले प्रमुख विचारक हैं Grieg, Maitland, Figgis, Duguit, Crabb, Paul Bunker, A D Lindsay, Durkheim, Miss Follett, Ernest Barker, G D H Cole, Harold Laski. और इसके विपरीत बोंदा, हॉब्स, हीगल, ऑस्टिन इत्यादि विद्वानों ने संप्रभुता की अद्वैतवादिता का प्रतिपादन किया है, जिसका तात्पर्य है कि प्रत्येक राज्य में एक ही संप्रभुता होती है। इसी धारणा के अनुसार राज्य की यह शक्ति मौलिक, स्थायी, सर्वव्यापी तथा अविभाजनीय होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, ऑस्टिन ने अपनी किस पुस्तक में संप्रभुता के सिद्धांत की व्याख्या की है? तो इसका answer option D, lectures on jurisprudence. John Austin ने 1832 में प्रकाशित अपनी पुस्तक विधानशास्त्र पर व्याख्यान में संप्रभुता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। ऑस्टिन का विचार था कि उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश ही कानून होता है और अपने इसी विचार के आधार पर ऑस्टिन ने संप्रभुता की धारणा का प्रतिपादन किया, जो इस प्रकार है। यदि कोई निश्चित उच्च सत्ताधारी व्यक्ति जो स्वयं किसी उच्च सत्ताधारी की आज्ञा का पालन का अभ्यस्त नहीं है, किसी समाज के अधिकांश भाग से अपने आदेशों का पालन कराता है, तो उस समाज में वह उच्च सत्ताधारी व्यक्ति प्रभुत्व शक्ति संपन्न होता है तथा वह समाज उस उच्च सत्ताधारी सहित एक राजनीतिक और स्वतंत्र समाज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन ऑस्टिन के संप्रभुता सिद्धांत का कटुतम आलोचक है? तो इसका आंसर है option A sir Henry Mann. Austin ने संप्रभुता के सिद्धांत की व्याख्या केवल वैज्ञानिक दृष्टिकोण के आधार पर की है। ऑस्टिन द्वारा व्यवहारिक पक्ष पर ध्यान न दिए जाने के कारण sir Henry Mann, Bryce, A R Lord Bluntschli, James Stephen आदि ने सिद्धांत की कटु आलोचना की है। ऑस्टिन के संप्रभुता सिद्धांत की कटु आलोचना हेनरी मैन ने अपनी पुस्तक अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंस्टीट्यूशन में की है। अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंस्टीट्यूशन में की है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, ऑस्टिन की संप्रभुता की अवधारणा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला है, व्यक्ति के अधिकार और सम स्वतंत्रताएं भी संप्रभु से समाप्त होती है, व्यक्तियों की संप्रभुता का संचालन को प्रतिबंध नहीं करती है।
दूसरा है, संप्रभुता का निर्धारण होना चाहिए, यह एक व्यक्ति या व्यक्तियों के शरीर में रहता है। राज्य एक कानूनी व्यवस्था है जिसमें संप्रभुता बहुत स्पष्ट रूप से स्थित हो सकती है। तीसरा है, संप्रभु राज्य में सर्वोच्च शक्ति है, वह राज्य में सभी प्राधिकरणों का स्रोत है, उसका अधिकार असीमित और निरपेक्ष है, वह किसी से आज्ञा नहीं लेता क्योंकि किसी को भी उसे आज्ञा देने का अधिकार नहीं है। और डी है, चौथा है, राज्य के लिए संप्रभुता आवश्यक है। संप्रभुता राज्य के चार तत्वों में से एक है, संप्रभुता के बिना कोई राज्य नहीं हो सकता। तो इसका आंसर ऑप्शन ए, व्यक्तियों को अधिकारों और स्वतंत्रताएं तथा समस्त शक्तियां संप्रभु से प्राप्त होती है। संप्रभुता की शक्ति का संचालन प्रभु प्रभुताधारी द्वारा किया जाता है, न कि व्यक्तियों द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन एक प्रकार की संप्रभुता नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, निहित और स्पष्ट संप्रभुता। संप्रभुता के एकलवादी रूप, बहुलवादी रूप, वैधानिक संप्रभुता, राजनीतिक संप्रभुता आदि संप्रभुता के किसी भी रूप में निहित और स्पष्ट संप्रभुता की विशेषता नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किसने तर्क दिया कि संप्रभुता एक सामाजिक अनुबंध का निर्माण है और संप्रभु वह व्यक्ति या सभा है जो सामान्य उद्देश्य के लिए वसीयत के लिए अधिकृत है? तो इसका आंसर होगा option D, Thomas Hobbes. Hobbes का प्राकृतिक मानव आपस में एक समझौता करके अपने शासन की सर्वोच्च शक्ति एक व्यक्ति या सभा को समर्पित कर देता है। वह संप्रभु व्यक्ति या समूह जनता के सामान्य हितों की देखभाल करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन इस विरोधाभास के बारे में बताता है? विश्व व्यवस्था का जितना ज्यादा अंतर्राष्ट्रीयकरण हुआ है, संप्रभुता संपन्न राज्य की जरूरत उतनी ही बड़ी है। तो इसका आंसर होगा option D, Paul Hirst. Paul Hirst का मानना है कि विश्व व्यवस्था का जितना ज्यादा अंतर्राष्ट्रीयकरण हुआ है, संप्रभुता राज्य की जरूरत उतनी ही बड़ी है। वैश्विक स्तर पर विभिन्न देशों के मध्य शक्ति संतुलन एवं सत्ता विभाजन का क्रम विश्व व्यवस्था कहलाता है। द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति से लेकर शीत युद्ध की समाप्ति तक विश्व व्यवस्था मूलतः अमेरिका और सोवियत संघ के इर्द गिर्द केंद्रित रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा ऑस्टिन की संप्रभुता की अवधारणा का बहुलवादी आक्षेप है? तो इसका आंसर होगा option B, option B. John Austin को एकलवादी संप्रभुता का जनक माना जाता है।
इसने अपनी प्रसिद्ध रचना लेक्चर्स ऑन ज्यूरिस्प्रूडेंस में संप्रभुता की परिभाषा दी है। ऑस्टिन का मानना है कि संप्रभुता एक निश्चित श्रेष्ठ मानव में निवास करती है, जो किसी दूसरे की आज्ञा का पालन नहीं करता है, बल्कि दूसरे व्यक्ति संप्रभु की आज्ञा का पालन करते हैं। ऑस्टिन प्राकृतिक कानून का विरोधी है। उसका मानना है कि सभी कानूनों को विशुद्ध विज्ञान पर आधारित होना चाहिए। इसने सकारात्मक कानून के सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जो राज्य की संप्रभुता के साथ निकट से जुड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स के लेखक कौन है? तो इसका answer option D Harold Laski. H J Laski बीसवीं शताब्दी का एक अत्यंत महत्वपूर्ण राजनीतिक चिंतक था। यह बहुलवाद का समर्थक तथा राज्य की एकलवादी संप्रभुता के सिद्धांत का तीव्र आलोचक था। इसने अपने लेखन कार्य एक बहुलवादी के रूप में प्रारंभ तथा अंत एक जनतांत्रिक समाजवादी के रूप में किया। इसके चिंतन तथा लेखन के केंद्र में सदैव मानव की स्वतंत्रता गरिमा रही है। ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स 1925 लॉस्की की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, राज्य अन्य समुदाय की तुलना में श्रेष्ठ है क्योंकि, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, उसके पास दंडकारी शक्ति है। राज्य अन्य समुदाय की तुलना में श्रेष्ठ है। समुदाय से तात्पर्य समान विचार रखने वाले मनुष्यों के उस संगठन से है जो किसी विशेष उद्देश्य की पूर्ति के लिए बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, सामाजिक समझौता सिद्धांत के साथ संप्रभु राज्य की अवधारणा को किसने संयुक्त किया? तो इसका answer option B Hobbes, Thomas Hobbes. सामाजिक समझौता के सिद्धांत के साथ संप्रभु राज्य की अवधारणा को हॉब्स ने संयुक्त किया है। हॉब्स के अनुसार राज्य की स्थापना केवल एक ढंग है और वह समस्त व्यक्तियों का अपनी समस्त शक्ति को एक व्यक्ति या व्यक्ति समूह के प्रति समर्पित कर देता है। इसी समझौते के परिणाम स्वरूप ही एक संप्रभुता संपन्न लेवियाथन का जन्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से किसने भूमि को राज्य का आवश्यक तत्व नहीं माना है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी बिलोबी। जब हम राज्य को एक विशेष प्रकार का सामाजिक संगठन मानते हैं तब उसके मूल तत्वों का विवरण जरूरी हो जाता है। यही तत्व अन्य मानव समुदायों की तुलना में राज्य की अलग पहचान बनाते हैं। ये तत्व हैं जनसंख्या, भूभाग, सरकार एवं संप्रभुता। लेकिन बिलोबी ने भूभाग को राज्य का आवश्यक तत्व नहीं माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किसने कहा था कि राज्य व्यक्ति का वृहद स्वरूप है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी प्लेटो। प्लेटो ने मनुष्य के स्वभाव के तीन गुण बताए हैं।
सत्व, रज और तम, इन्हीं गुणों के आधार पर वे राज्य की प्रकृति की व्याख्या करते हैं। इसलिए राज्य के बारे में प्लेटो ने कहा था कि राज्य व्यक्ति का वृहद स्वरूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से कौन सा राज्य नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, संयुक्त राष्ट्र। संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और बांग्लादेश राज्य देश हैं और राजनीतिक शास्त्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राज्य से तात्पर्य देश से भी लिया जाता है। और संयुक्त राष्ट्र तो एक राज्य या कोई देश नहीं है, ये एक संगठन है एक सौ तिरानवे देशों का। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका यह मत है कि राज्य के पास दंडकारी शक्ति का एकाधिकार है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, लॉस्की। लॉस्की का मत है कि राज्य के पास दंडकारी शक्ति का एकाधिकार है। राज्य अपनी प्रभुसत्ता के कारण ही विधि सम्मत बल प्रयोग का अधिकार रखता है। अन्य साहचर्य रीति रिवाज या आवश्यकता पर आधारित होते हैं और उनकी सदस्यता स्वैच्छिक हो सकती है, परंतु राज्य की सदस्यता अनिवार्य होती है और राज्य की आज्ञाओं आज्ञाओं का उल्लंघन करने वाला दंड का भागी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 518 प्रश्न, कानूनी तथा राजनीतिक संप्रभुता के मध्य भेद किया गया था। तो इसका आंसर है option B, A V Dicey द्वारा। ए वी डाइसी के शब्दों में विधिवेत्ता जिस प्रभुसत्ताधारी को मान्यता देते हैं उसके पीछे एक दूसरा प्रभुसत्ताधारी रहता है जिसके सामने कानूनी प्रभुसत्ताधारी को झुकना पड़ता है। जैसे जब कानूनी दृष्टि से प्रभुसत्ता संसद के हाथों में रहती है तब राजनीतिक दृष्टि से प्रभुसत्ता का सूत्र सर्वसाधारण के हाथों में रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत के लिए किसे श्रेय दिया जाता है? तो इसका आंसर है option C, option C John Austin. संप्रभुता के अद्वैतवाद सिद्धांत का श्रेय जॉन ऑस्टिन को दिया जाता है। और धातव्य है कि जॉन ऑस्टिन ने कानूनी संप्रभुता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। ऑस्टिन के अनुसार संप्रभुता का विभाजन नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता की अवधारणा निम्नलिखित में से मुख्यतः क्या है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, वैधानिक। संप्रभुता की अवधारणा मुख्यतः वैधानिक संप्रभुता है। वैधानिक संप्रभुता उस सत्ता को कहा जाता है जिसको राज्य के लिए विधि निर्माण करने का सर्वोच्च अधिकार होता है। उसके आदेश और उसके आदेश विधि के समान मान्य होते हैं। वर्तमान समय में इंग्लैंड की संसद वैधानिक संप्रभुता का सर्वोत्तम उदाहरण है। इस अवधारणा के प्रमुख समर्थक हॉब्स, बैंथम और ऑस्टिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सी संप्रभुता की विशेषताएं हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी एक तथा दो दोनों। संप्रभुता के कानूनी सिद्धांत के अंतर्गत संप्रभुता की निम्न विशेषताएं निर्धारित की गई हैं। पहली पूर्णता, दूसरी सार्वभौमिकता, तीसरी अद्वैतता, चौथा स्थायित्व और पांचवी अविभाज्यता। सार्वभौमिकता।
राज्य के अंदर सब कुछ संप्रभु के अधीन होता है और स्थायित्व संप्रभुता स्थायित्व होता है। यह गुण संप्रभुता से अलग कर पाना संभव नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन जन संप्रभुता के व्याख्याता थे? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए रूसो। इसे विस्तार पूर्वक हम देख लेते हैं। रूसो को जन संप्रभुता का व्याख्याता माना जाता है। रूसो को लोकप्रिय संप्रभुता का जनक माना जाता है। रूसो ने ऐसे नागरिकों के सहज समुदाय की कल्पना की थी जो ऊंच नीच के संबंधों से परे समानता और एकता के वाहक होंगे, इसलिए उन्हें विश्वास था कि उनके बीच में जन इच्छा उपलब्ध होना आसान होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, रूसो को संप्रभुता के किस सिद्धांत का जनक माना जाता है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी लोकप्रिय संप्रभुता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पाँच सौ चौबीसवां प्रश्न, सूची एक तथा सूची दो को सुमिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सूची एक जो अवधारणा से संबंधित है और उसके प्रतिपादक बताए गए हैं, तो पहले पर है असीमित संप्रभुता, दूसरे पर सीमित संप्रभुता, तीसरे पर बहुलवादी संप्रभुता और चौथे पर एकलवादी संप्रभुता। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी। असीमित प्रभुसत्ता जो अवधारणा है इसके प्रतिपादक हॉब्स थे। सीमित प्रभुसत्ता इस अवधारणा के प्रतिपादक लॉक थे। बहुलवादी संप्रभुता अवधारणा का प्रतिपादक लॉस्की थे। एकलवादी संप्रभुता जो अवधारणा है इसके प्रतिपादक ऑस्टिन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, प्रभुसत्ता के एकत्ववादी सिद्धांत का प्रतिपादन निम्नलिखित में से किसने किया? तो इसका आंसर ऑप्शन ए ऑस्टिन। ऑस्टिन ने प्रभुसत्ता के एकत्ववादी सिद्धांत का प्रतिपादन किया है, जिसके अनुसार यदि कोई निश्चित उच्च सत्ताधारी व्यक्ति जो स्वयं किसी उच्च सत्ताधारी व्यक्ति की आज्ञा का पालन का अभ्यस्त नहीं है, किसी समाज के अधिकांश भाग से अपने आदेशों का पालन कराता है, तो उस समाज में वह उच्च सत्ताधारी व्यक्ति प्रभुत्व शक्ति संपन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, जॉन ऑस्टिन द्वारा प्रतिपादित प्रभुसत्ता सिद्धांत को कहा जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन सी एकलवादी सिद्धांत। जॉन ऑस्टिन एक ब्रिटिश सिद्धांतकार था। इसने एकलवादी संप्रभुता का प्रतिपादन किया और संप्रभुता का निवास एक निश्चित व्यक्ति में माना। और इसकी प्रमुख रचनाएं हैं the province of jurisprudence determined determined 1832, the lectures on jurisprudence. यह पुस्तक the philosophy of positive law के नाम से भी जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पाँच सौ सत्ताईसवां प्रश्न, किस देश के चिंतकों में संप्रभुता को सरकार के एक अंग में निहित करने की सामान्य प्रवृत्ति है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए इंग्लैंड।
इंग्लैंड में संसदीय शासन व्यवस्था की स्थापना हुई है और यहाँ पर संसद ही सर्वोच्च है। संसद के बनाए हुए कानून को न्यायालयों में चैलेंज नहीं किया जा सकता है। जैसा कि डी लॉम्ब ने कहा है कि संसद, इंग्लैंड की संसद पुरुष को स्त्री व स्त्री को पुरुष बनाने के अतिरिक्त हर कार्य कर सकती है। और धातव्य है कि इंग्लैंड में लिखित संविधान नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता की एकलवादी अद्वैतवादी धारणा किसकी प्रधानता स्वीकार करती है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, निश्चित अधिकारी। संप्रभुता की एकलवादी या अद्वैतवादी धारणा निश्चित अधिकारी की प्रधानता स्वीकार करती है। सकारात्मक विधि की नींव पर ही ऑस्टिन ने प्रभुसत्ता की संकल्पना का निर्माण किया है। यदि कोई निश्चित मानवीय सत्ता अपने जैसी किसी अन्य सत्ता की आज्ञा मानने में अभ्यस्त ना हो, बल्कि प्रस्तुत समाज के सर्वसाधारण उसकी आज्ञा मानने में अभ्यस्त हो, तो इस निश्चित मानवीय सत्ता को उस समाज में प्रभु सत्ताधारी कहेंगे और उस समाज को राजनीतिक और स्वाधीन समाज कहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से किस वर्ग के विचारकों को संप्रभुता की व्याख्या करने का श्रेय दिया जाता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, बोंदा, ग्रोशियस और ऑस्टिन। प्रभुसत्ता या संप्रभुता राज्य का अनिवार्य लक्षण है। प्रभुसत्ता की परंपरागत सिद्धांत के प्रमुख समर्थकों में Hugo Grotius, Benda, Hobbes, Rousseau एवं ऑस्टिन प्रमुख है। ग्रोशियस ने अंतर्राष्ट्रीय प्रभुसत्ता की अवधारणा को प्रतिपादित किया, जबकि ऑस्टिन ने कानूनी प्रभुसत्ता का प्रतिपादन किया। ऑस्टिन ने प्रभुसत्ता के एकलवादी सिद्धांत का समर्थन किया, जिसका तात्पर्य कानून की दृष्टि से राज्य की सत्ता अनन्य, सर्वोच्च एवं असीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 530 प्रश्न, बहुलवाद ऑस्टिन के संप्रभुता का सिद्धांत का, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, विरोधी है। बहुलवादी इस इस दावे को स्वीकार नहीं करते कि राज्य ही एकमात्र प्रभुसत्ता का धारक है। अतः बहुलवादियों का तर्क था कि राज्य चाहे कितनी ही गरिमा में और शक्तिशाली संस्था क्यों ना हो, वस्तुतः वह समाज की अनेक संस्थाओं में से एक है। बहुलवाद के प्रमुख समर्थकों में Laski, Barker, N D A D Lindsay, Crabb एवं लियो डिग्वी प्रमुख है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, स्वयं पर, स्वयं के शरीर और मस्तिष्क पर व्यक्ति संप्रभु है, यह वक्तव्य किसका है? तो इसका answer option D, John Stuart Mill का। जॉन स्टुअर्ट मिल के अनुसार व्यक्ति स्वयं के शरीर और मस्तिष्क का संप्रभु है, अर्थात व्यक्ति को स्वयं के मामले में निरपेक्ष स्वतंत्रता प्राप्त है। यही कारण है कि मिल ने व्यक्ति के स्वयं के मामलों में राज्य के हस्तक्षेप की आलोचना की है। राज्य स्वतंत्रता पर वही हस्तक्षेप कर सकता है जहां व्यक्ति के किसी कार्य का प्रभाव दूसरे पर पड़ता हो। यही कारण है कि स्व विषयक और पर विषयक कार्यों में भेद कर मिल स्वतंत्रता को व्याख्यायित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पाँच सौ बत्तीसवां प्रश्न, संप्रभुता नागरिकों तथा प्रजाजनों के ऊपर सर्वोच्च शक्ति है जिस पर कानून का कोई नियंत्रण ना हो, यह कथन किस विचारक का है? तो इसका answer option C Jean Bonda. उपरोक्त जो कथन है दिया गया है वो बोंदा का है। बोंदा ने सबसे पहले अपनी पुस्तक the six books concerning the Republic में संप्रभुता का प्रयोग किया। संप्रभुता शब्द अंग्रेजी के सॉवरेंटी का हिंदी रूपांतरण है जो लैटिन भाषा के सुपर एनस से निकला है, जिसका अर्थ परम सत्ता होता है। लेकिन बोंदा ने सीमित संप्रभुता सिद्धांत का प्रतिपादन किया क्योंकि उसने संप्रभुता को प्राकृतिक, दैवीय इत्यादि कानूनों से मर्यादित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पाँच सौ तैंतीसवां प्रश्न, संप्रभुता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया, तो इसका आंसर ऑप्शन सी बोंदा। संप्रभुता शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख जीन बोंदा द्वारा किया गया था। यह बोंदा के द्वारा राजनीति विज्ञान को दी गई एक अत्यंत महत्वपूर्ण then है। आज राज्य तथा अन्य सभी संगठनों के मध्य अंतर का जो सबसे महत्वपूर्ण आधार बिंदु है वह है संप्रभुता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, प्रभु सत्ता की धारणा का निरूपण सबसे पहले किया किसने? तो इसका आंसर ऑप्शन सी बोंदा ने। वैसे विस्तार पूर्वक हम देख लेते हैं। राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में संप्रभुता की अवधारणा का सर्वप्रथम प्रस्तुतिकरण बोंदा ने किया। आज संप्रभुता शब्द राज्य की पहचान बन गया है। इस शब्द के अभाव में इस शब्द के अभाव में राज्य रूपी संगठन अन्य संगठनों की भांति एक सामान्य तथा शक्तिहीन संगठन बनकर रह जाएगा। आज राज्य रूपी संगठन जो कि अन्य सारे संगठनों से उच्च तथा शक्तिशाली संगठन के रूप में विद्यमान है, उसका एकमात्र कारण राज्य की संप्रभु शक्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता शब्द के उद्भव में निम्नलिखित में से किस भाषा का योगदान है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी लैटिन। संप्रभुता शब्द आंग्ल भाषा के सॉवरेंटी शब्द का हिंदी रूपांतरण है। लैटिन भाषा के सुपर और एनस शब्दों से मिलकर बना है, जिसमें सुपर का अर्थ है सुप्रीम सर्वोच्च और एनस का अर्थ है पावर शक्ति। इस प्रकार सॉवरेंटी का शाब्दिक अर्थ होता है सर्वोच्च शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन एक संप्रभुता के प्रयोग पर परिसीमनों की स्थापना करता है? तो इसका answer option A Bonda. Jean Bonda ने राजनीतिक विज्ञान में संप्रभुता नामक शब्द का प्रस्तुतिकरण किया। बोंदा ने इसे सैद्धांतिक रूप से सर्वोच्च बताया, किंतु व्यवहारिक रूप से इसके ऊपर पांच प्रतिबंध लगाए थे जो इस प्रकार है। पहला, प्राकृतिक नियम का प्रतिबंध, दूसरा, संवैधानिक नियम का प्रतिबंध, तीसरा, व्यक्तिगत संपत्ति का प्रतिबंध और चौथा, पारिवारिक जीवन का प्रतिबंध और पांचवा, धार्मिक और नैतिक मान्यताओं का प्रतिबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, सीमित प्रभुसत्ता के सिद्धांत का जनक निम्न में से कौन था? तो इसका आंसर ऑप्शन ए लॉक। सीमित प्रभुसत्ता के सिद्धांत का प्रतिपादन उदारवाद के जनक जॉन लॉक ने किया था। लॉक सामाजिक समझौते के माध्यम से हॉब्स की तरह निरंकुश प्रभुसत्ता का प्रतिपादन न करके सीमित एवं संवैधानिक संप्रभुता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। लॉक का मानना है कि सरकार यदि नागरिकों के अधिकारों का अतिक्रमण करे तो नागरिकों को यह अधिकार है कि वह सरकार को बदल दे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, मर्यादित संप्रभुता का समर्थक कौन था? तो इसका answer option C Locke. Next question हमारे पास, कौन सा सिद्धांत एक तत्ववादी संप्रभुता का विरोधी है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी बहुलवाद। बहुलवाद के प्रमुख समर्थक लास्की, क्रैप, कोल, लिंडसे और बार्कर है। बहुलवादियों का मत है कि प्रभुसत्ता केवल राज्य में नहीं बल्कि कई संस्थाओं में रहती है। समाज में अनेक प्रकार की राजनैतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, सामाजिक तथा आर्थिक संस्थाएं हैं। इस प्रकार बहुलवाद एक तत्ववादी संप्रभुता का विरोधी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पाँच सौ चालीसवां प्रश्न, लोकप्रिय संप्रभुता की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका आंसर ऑप्शन डी रूसो। लोकप्रिय संप्रभुता का अर्थ है कि जनता की संप्रभुता। लोकप्रिय प्रभुसत्ता की संकल्पना रूसो के राजनीतिक दर्शन का सार तत्व है। उदारवाद और लोकतंत्र के समर्थकों के लिए प्रेरणा का स्रोत रही है। रूसो यह मानता है कि सामाजिक अनुबंध से जिस राज्य की उद्भावना होती है, सर्वोच्च सत्ता उसी में निहित होती है। अतः प्रभुसत्ता की सही सही अभिव्यक्ति सामान्य इच्छा में देखने को मिलती है। रूसो के विचार से कोई प्रशासक अपनी इच्छा को आज्ञप्ति के रूप में तो व्यक्त कर सकता है, परंतु कानून सामान्य इच्छा की अभिव्यक्ति ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पाँच सौ इकतालीसवां प्रश्न, लोकप्रिय संप्रभुता किसमें निवास करती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए जनता में। लोकप्रिय संप्रभुता जनता में निवास करती है। दूतावली दार्शनिक मार्सिलियो ऑफ पांडुआ पाडुआ ने पोप की सत्ता को चुनौती देते हुए लोकप्रिय प्रभुसत्ता के सिद्धांत को नया जीवन दिया। इस धारणा के प्रमुख प्रतिपादक जो है रूसो है, जिसने सामान्य इच्छा को ही लोक प्रभुता माना। सामान्य इच्छा से रूसो का तात्पर्य सबकी इच्छा के उस भाग से था जिसमें सामान्य हित निहित हो। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, लोकप्रिय संप्रभुता की अवधारणा है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए लोग राजनीतिक और विधिक सत्ता के स्रोत होते हैं। तो इसका विस्तार पूर्वक हम देख लेते हैं। लोकप्रिय संप्रभुता की अवधारणा है कि लोग राजनीतिक और विधिक सत्ता के स्रोत होते हैं। इस अवधारणा को रूसो ने आधुनिक काल में स्पष्ट रूप से प्रतिपादित किया कि राज्य में सर्वोच्च शक्ति जनता में है। उसके अनुसार संप्रभुता का निवास स्थान सामान्य इच्छा में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, सार्वजनिक संप्रभुता किसमें निवास करती है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए जनता में।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, रूसो द्वारा प्रतिपादित सामान्य इच्छा के सिद्धांत में संप्रभुता का कौन सा स्वरूप प्रकट होता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, जन संप्रभुता। रूसो ने जिस संप्रभुता का प्रतिपादन किया है वह है लोकप्रिय संप्रभुता, और यह जन संप्रभुता के नाम से भी जानी जाती है क्योंकि इसका निवास स्थान राज्य की आम जनता में होता है। रूसो ने अपने चिंतन में संप्रभुता के लिए सामान्य इच्छा शब्द का प्रयोग किया है। रूसो की सामान्य इच्छा को प्रोफेसर वाहन ने शीश कटा लेवियाथन कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, विधिक संप्रभुता और राजनीतिक संप्रभुता में अंतर बतलाया है किसने? तो इसका आंसर होगा option C, A B Dicey ने। इसे विस्तार पूर्वक हम देख लेते हैं। एक राज्य के अंतर्गत कानूनों का निर्माण करने और उनका पालन कराने की सर्वोच्च शक्ति जिसके पास होती है उसे वैधानिक संप्रभु कहा जाता है। डाइसी के अनुसार जिस संप्रभुता को वकील लोग मानते हैं उसके पीछे एक दूसरा संप्रभु रहता है। इस संप्रभु के सामने वैधानिक संप्रभु को सिर झुकाना ही पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, परंपरागत संप्रभुता के विचार का बहुलवादी विरोध करते हैं क्योंकि, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, दूसरे संगठन उतने ही महत्वपूर्ण है जितना कि राज्य। बहुलवादी विचारधारा का मानना है कि राज्य सत्ता निरंकुश और संप्रभु नहीं है। समाज में विद्यमान अन्य अनेक समुदायों का अस्तित्व राज्य सत्ता को सीमित कर देता है। बहुलवाद ऐतिहासिक संदर्भ में बहुलवाद का उदय प्रथम विश्व युद्ध जन्य परिस्थितियों से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, भारतीय संविधान के अनुसार तथ्यात्मक संप्रभुता निवास करती है, तो इसका आंसर ऑप्शन डी, जनता में। संप्रभुता मुख्यतः दो प्रकार की होती है, तथ्यपरक और विधिक। वास्तविक संप्रभुता जिसमें निवास करती है उसे तथ्यपरक संप्रभु माना जाता है और जो कानून संप्रभु है उसे विधिक संप्रभु कहा जाता है। भारत में जनता तथ्यपरक संप्रभुता का उपयोग करती है, जबकि संसद में विधिक संप्रभुता निवास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से कौन तत्व राज्य को अन्य समुदायों संगठनों से अलग करता है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी, प्रभु सत्ता। प्रभु सत्ता राज्य का आवश्यक तत्व है, अन्य साहचर्यों से राज्य को पृथक करता है। यह राज्य की एक ऐसी शक्ति है जो कानूनों का पालन करा सके और अपने भू क्षेत्र में आदेशों तथा बाहर के राज्यों के साथ इकाई के रूप में संबंध बनाए रख सके। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलतावादी वकालत करते हैं, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, समुदायों की स्वायत्तता की। बहुलतावादी मानते हैं कि राज्य और समाज पर्यायवाची नहीं है, राज्य समाज का एक समुदाय है, अतः संप्रभुता केवल इसी में निहित होनी चाहिए, बल्कि अन्य समुदायों की भी सहभागिता इसमें होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन बहुलवाद के सिद्धांत का समर्थक नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, हॉब्स। संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत का उदय संप्रभुता के एकलवादी सिद्धांत के विरुद्ध प्रतिक्रिया स्वरूप हुआ। बहुलवादी विचारकों में प्रमुख विचारक निम्न प्रकार से हैं: Gierke, Maitland, Miss Follett, G D H Cole. Next question हमारे पास, संप्रभुता राज्य की सर्वोच्च इच्छा है, कथन किसका है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी विलोबी। विलोबी के अनुसार प्रभुसत्ता राज्य की सर्वोच्च इच्छा है और बोंदा के अनुसार प्रभुसत्ता नागरिकों तथा प्रजाजनों पर वह सर्वोच्च शक्ति है जो कानून से परे है। और ब्लैक स्टोन के अनुसार प्रभुसत्ता सर्वोच्च अप्रतिशोधनीय परम अनियंत्रित शक्ति है जिसमें राज्य की उच्चतम वैधानिक शक्ति निवास करती है। बर्गेस के अनुसार प्रभुसत्ता व्यक्तिगत प्रजाजनों तथा प्रजाजनों के संघों के ऊपर मौलिक परम एवं असीम शक्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पाँच सौ बावन प्रश्न, जो विचारक राज्य को संघों का संघ मानते हैं उन्हें कहा जाता है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी बहुलवादी। बहुलवादी विचारक राज्य को संघों का संघ मानते हैं। लास्की के शब्दों में बहुलवादियों के मतानुसार राज्य समुदायों का समुदाय स्टेट इज एन एसोसिएशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, वैधानिक संप्रभुता के पीछे एक राजनीतिक संप्रभु की खोज की कोशिश संप्रभुता की समूची धारणा को खत्म कर देती है और संप्रभुता को प्रभावों की सूची मात्र बना देती है, कथन किसका है? तो इसका answer option D Gettell. Gettell के अनुसार वैधानिक संप्रभुता के पीछे एक राजनैतिक संप्रभु की खोज की कोशिश संप्रभुता की समूची धारणा को खत्म कर देती है और संप्रभुता के संप्रभुता को प्रभाव की सूची मात्र बना देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पाँच सौ चौवनवा प्रश्न, राजनैतिक संप्रभुता राज्य के उन प्रभावों का समूह है जो कानून के पीछे रहती है, यह कथन किसका है? तो इसका answer option B Gilchrist. Gilchrist के राजनीतिक संप्रभुता के बारे में लिखा है कि राजनैतिक संप्रभुता किसी राज्य में उन प्रभावों का समग्र योग्य है जो किसी कानून के पीछे रहती है। डाइसी ने भी कानूनी संप्रभुता के पीछे राजनीतिक संप्रभुता के अस्तित्व का स्वीकार किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, जैसे ही हम ऑस्टिन की रूखी पर वैधानिक धारणा से दूर हो जाते हैं वैसे ही हम भ्रम में पड़ जाते हैं, यह टिप्पणी किसने की थी? तो इसका आंसर है option C Leacock, Stephen Leacock. Stephen Leacock का कथन है कि जैसे ही कोई व्यक्ति ऑस्टिन की वैधानिकता की धारणा की शुष्क निश्चितता से दूर हो जाते हैं वैसे ही वह भ्रम में पड़ जाता है। ऑस्टिन ने संप्रभुता की धारणा की स्पष्ट व्याख्या की। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बाहरी संप्रभुता की अवधारणा को किसने दिया? तो इसका आंसर ऑप्शन ए ग्रोशियस। बाहरी संप्रभुता का प्रतिपादन हुगो ग्रोशियस ने किया है और उसकी प्रमुख रचनाएं हैं De jure private Mare liberum, De jure belli et Paris. प्रथम पुस्तक में अंतर्राष्ट्रीय विधि, द्वितीय पुस्तक में व्यापारिक स्वतंत्रता और तृतीय पुस्तक में अंतर्राष्ट्रीय विधि के सिद्धांतों का प्रतिपादन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभु तथा संप्रभुता पद का प्रथम बार प्रयोग किया गया, तो इसका आंसर ऑप्शन डी फ्रांस के न्यायविदों द्वारा। संप्रभुता शब्द का प्रयोग करने तथा इसे परिभाषित करने का श्रेय फ्रांस के जीन बोंदा को प्राप्त है, जिसने 1576 में अपनी प्रकाशित पुस्तक सिक्स बुक्स ऑन रिपब्लिक में एक फ्रेंच शब्द सॉवरेनिटे का प्रयोग किया, जिसका अंग्रेजी समानार्थक शब्द सॉवरेनिटी बना। बोंदा के शब्दों में संप्रभुसत्ता बोंदा के शब्दों में प्रभुसत्ता नागरिकों एवं प्रयोजनों पर राज्य की सर्वोच्च शक्ति है, जो कानून के नियंत्रण से परे है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलवाद का समर्थन निम्न में से किस विचारक ने किया? तो इसका answer option B Laski. Laski द्वारा बहुलवाद का समर्थन अनेक तर्कों पर आधारित है। सर्वप्रथम वे बहुलवाद को तानाशाही के विरुद्ध एक अस्त्र के रूप में देखते हैं। परिवार, ग्राम और समुदायों का ऐतिहासिक योगदान को देखते हुए लास्की मनुष्य के जीवन में इनकी भूमिका को राज्य से कमतर नहीं मानते। इसके अतिरिक्त कार्य संचालन और नैतिकता के दृष्टिकोण से भी बहुलवाद का समर्थन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किस राजनीतिक विचारक ने राजनैतिक संप्रभुता की अवधारणा का अवधारणा सर्वप्रथम प्रस्तुत की? तो इसका आंसर ऑप्शन सी डाइसी। राजनैतिक संप्रभुता की अवधारणा के प्रवर्तक डाइसी है। डाइसी का कथन है कि किसी भी राज्य में वह संस्था ही राजनैतिक रूप से संप्रभु है या सर्वोच्च कही जा सकती है जिसकी इच्छा का आदर या पालन सरकार या संवैधानिक संस्था द्वारा किया जाता है। डाइसी ने ही सर्वप्रथम राजनीतिक एवं विधिक संप्रभुता में अंतर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 560 प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने विधिक और राजनैतिक संप्रभुता में विभेद विकसित किया? तो इसका आंसर ऑप्शन बी डाइसी। राजनीतिक संप्रभुता की अवधारणा डाइसी ने दी है। डाइसी पहला विचारक है जिसने राजनीतिक व वैधानिक संप्रभुता में अंतर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, जितनी प्रभुताएं होती है उतने ही राज्य होते हैं, यह विचार किस लेखक का है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी मैकाइवर। मैकाइवर ने संप्रभुता के एकलवादी सिद्धांत की आलोचना करते हुए लिखा है कि यदि संप्रभुता को राज्य की विशेषता मान लिया जाए तो समाज में अनेक संस्थाएं हैं जो ऐतिहासिक दृष्टिकोण से संप्रभुता का दावा कर सकती है, अतः ये संस्थाएं राज्य के समकक्ष है, इसलिए जितनी प्रभुसत्ताएं होती हैं उतने राज्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पाँच सौ बासठवां प्रश्न, निरंकुश संप्रभुता में कौन विश्वास करता था? तो इसका answer option C Hobbes. Hobbes के अनुसार संप्रभु को जनता की संपत्ति छीनने का, यहाँ तक कि उसके प्राण लेने का भी अधिकार है, क्योंकि जनता की संपत्ति और प्राण उसकी सत्ता से ही सुरक्षित है। हॉब्स समस्त ऐसी संस्थाओं का विरोधी है जो संप्रभु की शक्ति को सीमित करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेक्चर्स ऑन ज्यूरिस्प्रूडेंस पुस्तक के लेखक इन निम्न में से कौन है? तो इसका आंसर है option A John Austin. John Austin England का विधान शास्त्री था, जिसने 1832 में प्रकाशित अपनी पुस्तक विधान शास्त्र पर व्याख्यान लेक्चर्स ऑन ज्यूरिस्प्रूडेंस में संप्रभुता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। ऑस्टिन हॉब्स और बेंथम के विचारों से प्रभावित था और बेंथम के समान ही ऑस्टिन का उद्देश्य भी कानून और परंपरा के बीच भेद करना और परंपरा पर कानून की श्रेष्ठता स्थापित करना था। कानून के संबंध में ऑस्टिन का विचार था कि उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश ही कानून होता है और अपने इसी विचार के आधार पर ऑस्टिन ने संप्रभुता की धारणा का प्रतिपादन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से किसने कहा कानून संप्रभु का आदेश है? तो इसका answer option A John Austin. आदेश कानून का सार है, राज्य प्रभु है, राज्य प्रभु जो इच्छा व्यक्त करता है वही कानून है। अतः राज्य के कानून को रीति अथवा प्रथा से भिन्न किया जा सकता है। कानून का स्वभाव आदेशात्मक है, जबकि प्रथा का स्वभाव ऐच्छिक लोगों, ऐच्छिक लोग प्रथाओं का पालन करे या ना करे, परंतु कानून का पालन निहित नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलवाद का जनक किसे माना जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए ग्रीके। बहुलवाद जनक या इस विचारधारा के रूप में स्थापित करने का श्रेय जर्मन समाजशास्त्री ग्रेके तथा मिटलैंड को है, जिन्हें राजनीतिक बहुलवाद का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता का बहुलवादी सिद्धांत सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो इसका answer option B von Gierke। सर्वप्रथम जर्मन लेखक ग्रेक तथा ब्रिटिश लेखक मैटलैंड और फिगिस द्वारा बहुलवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। ग्रेक और मैटलैंड ने लोगों का ध्यान उस मध्यकालीन सामाजिक व्यवस्था की ओर आकृष्ट किया जिसमें राजशक्ति एक स्थान पर केंद्रित न थी और समाज में आर्थिक संघों को प्रमुख स्थान प्राप्त था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलवाद के समर्थक ये मानते हैं कि संप्रभुता का विभाजन होना चाहिए क्योंकि, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, यह शक्ति की उपज है। बहुलवादी राज्य तथा समाज को भिन्न मानते हुए राज्य को सामाजिक संघों में एक संघ मानते हैं। ऐसी स्थिति में यह व्यक्ति की पूर्ण निष्ठा पाने का दावा नहीं कर सकता। सत्ता में अन्य सामाजिक समूहों का भी भाग होना चाहिए जो मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं तथा सामाजिक तंत्र की कार्यपद्धति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अतः वह एक नए प्रकार के राज्य का पक्ष लेते जो ना सर्वशक्ति संपन्न है ना सर्वव्यापी। यह अन्य सामाजिक समूहों एवं संघों से केवल कुछ श्रेष्ठ व्यवस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन एक निष्कर्ष ऑस्टिन के एकलवादी संप्रभुता सिद्धांत से नहीं निकाला गया है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, समुदाय सुसंबंध है।
इसका विस्तार रूप हम देख लेते हैं। जॉन ऑस्टिन ने सकारात्मक कानून की व्याख्या करते हुए ही संप्रभुता के विधिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जिसका आदेश ही कानून है तथा जिसका ना तो विभाजन किया जा सकता है और न ही हस्तांतरित किया जा सकता है। अन्य सभी सामाजिक समुदाय संप्रभुता संपन्न राज्य के अधीन है। राज्य की सुसंभवता का संबंध ऑस्टिन के एकलवादी सिद्धांत से नहीं है, अतः विकल्प भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किस फ्रांसीसी राजनीतिक चिंतक ने संप्रभुता को रिपब्लिक का पूर्ण एवं निरंतर शक्ति की तरह परिभाषित किया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, बोंदा, जीन बोंदा। बोंदा ने फ्रांस के राज्य में एक निरंकुश सम्राट का रूप देखा जिससे फ्रांस की जनता सुरक्षा की उम्मीद रख सकती थी और जो फ्रांस की एकता का प्रतीक और साधन था। बोंदा के दृष्टिकोण से कानून के निर्माता और प्रवर्तक के रूप में राजा सर्वोच्च था, अतः उसके अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए ईश्वरीय कानून की सहायता की आवश्यकता नहीं थी। राजा की सर्वोच्चता एक प्रमाणित तथ्य थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 570वां प्रश्न है, बहुलवादी संप्रभुता की अवधारणा की एक मौलिक विशेषता है। तो इसका आंसर ऑप्शन ए, विभाज्यता। ऑस्टिन की वैदिक संप्रभुता की धारणा को खंडित कर बहुलवादी इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि व्यक्ति के नैतिक विकास के लिए राज्य सत्ता का वितरण समाज के समुदायों के बीच कर दिया जाए। इसलिए बहुलवाद राज्य की असीमित प्रभुसत्ता को सीमित सिद्ध करने की दृष्टि से समाज में पाए जाने वाले समुदायों की स्वायत्तता में विश्वास करता है। समाज का संगठन सिद्ध करता है कि प्रभुसत्ता असीमित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता एक विशेषता है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी, राज्य की। संप्रभुता राज्य की एक ऐसी अभौतिक विशिष्टता है जिसके बिना कोई भी राज्य सर्वोच्च होने का दावा नहीं कर सकता। आंतरिक रूप से राज्य अन्य समुदायों से तथा बाहरी रूप से अन्य राज्यों से संप्रभुता के कारण ही सर्वोच्च है। इसकी अन्य प्रमुख विशेषताएं हैं सार्वभौतिकता, निरपेक्षता, अदेयता, असीमितता, अविभाज्यता और स्थायित्व। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता के आवश्यक गुण है कि यह, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, निरपेक्ष, असीमित, अदेय और अविभाज्य है। संप्रभुता एक ऐसी सर्वोच्च शक्ति होती है जो आंतरिक रूप से सर्वोच्च तथा बाहरी रूप से स्वतंत्र होती है। संप्रभुता के अभाव में कोई राज्य अपनी सर्वोच्चता का दावा नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता की विशेषता नहीं है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी, जनसंख्या। बोंदा से प्रारंभ हुई संप्रभुता की यात्रा हॉब्स के हाथों में पहुंचकर उसकी सर्वोच्चता की यह यात्रा पूर्ण होती है, क्योंकि बोंदा ने संप्रभुता पर पांच प्रतिबंध लगाए थे, वहीं हॉब्स ने संप्रभुता को बंधनों से मुक्त कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, वैधानिक संप्रभुता की अवधारणा के प्रतिपादक कौन है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी बोंदा। प्रभुसत्ता का कानूनी दृष्टिकोण सबसे पहले बोंदा और हॉब्स ने स्पष्ट किया और बाद में बेंथम और ऑस्टिन ने इसकी विस्तृत व्याख्या दी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत का समर्थक नहीं है? तो इसका आंसर होगा option C Bonda. G D H Cole, Maitland, Lindsay बहुलवादी संप्रभुता के समर्थक है, जबकि बोंदा एकलवादी संप्रभुता के प्रवक्ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता की बहुलवादी अवधारणा से नहीं जुड़ा है? तो इसका answer option C Hegel. Next question हमारे पास पांच सौ सत्तरवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता का बहुलवादी सिद्धांत का पोषक नहीं है? तो इसका आंसर होगा option D Hegel. Lindsay, Crabb और लास्की बहुलवाद को मानते हैं, जबकि हीगल आदर्शवादी है। लिंडसे के अनुसार प्रभुसत्ता संपन्न राज्य की मान्यता जितनी निर्जीव और निरर्थक हो गई है, उतनी और कोई राजनीतिक संकल्पना ना हुई होगी। क्रैब के अनुसार प्रभुसत्ता की धारणा को राजनीति सिद्धांत से निकाल देना चाहिए और लास्की के अनुसार चूंकि समाज का स्वरूप संघात्मक है, इसलिए सत्ता का स्वरूप भी संघात्मक होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा एक संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत का समर्थक नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी लॉर्ड ब्राइस। संप्रभुता के बहुलवाद के जो समर्थक हैं और Toby, Gierke, F W Maitland, A D Lindsay, H J Laski, J N Figes, Paul Bunker, Leon Duguit, Hugo Crabb, Barker, G D H Cole आदि। लॉर्ड ब्राइस बहुलवाद के समर्थक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत का समर्थक नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी बोंदा। अनेक लेखकों और विचारकों द्वारा बहुलवादी विचारधारा का प्रतिपादन किया गया, जिसमें Gierke, Maitland, Figes, Duguit, Crabb, Paul Bunker, A D Lindsay, Durkheim, Miss Follett, Ernest Barker, G D H Cole और हेराल्ड जे लॉस्की के नाम प्रमुख रूप से लिए जा सकते हैं, जबकि बोंदा संप्रभुता के बहुलवाद से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किसने कहा कि बोंदा आधुनिक नहीं बन सका परंतु वह मध्ययुगीन भी नहीं रहा? तो इसका answer option C Sabine. Option C Sabine. Sabine Bonda के राजनीतिक दर्शन को प्राचीन तथा नवीन का एक विलक्षण सम्मिश्रण कहकर पुकारता है और कहता है कि अपने विचारों में वह मध्यकालीन तो नहीं रहा किंतु आधुनिक भी नहीं हो पाया। यह कहना अधिक सत्य होगा कि राजनीतिक समस्याओं तथा उनके निराकरण के प्रति बोंदा का दृष्टिकोण आधुनिक था, यद्यपि उसके कुछ विश्वास मध्यकालीन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पांच सौ इक्यासीवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा एक युग्म गलत है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी हॉब्स। हॉब्स एकलवादी विचारक थे।
इसका विस्तार रूप हम देख लेते हैं। ऑस्टिन एकलवादी विचारक थे, ए डी लिंडसे बहुलवादी विचारक थे, ग्राम्सी मार्क्सवादी थे और हॉब्स एकलवादी विचारक है जो वैधानिक संप्रभुता एवं निरंकुश राजतंत्र का समर्थक है, ना कि बहुलवाद का। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत का प्रमुख प्रवक्ता था? तो इसका answer option D Laski. Laski ने बहुलवाद का समर्थन करते हुए कहा है कि व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए केवल राज्य की ही सदस्यता स्वीकार नहीं करता, वरन राज्य के साथ साथ दूसरे अन्य समुदायों और संघों की सदस्यता भी स्वीकार करता है। ऐसी स्थिति में एकमात्र राज्य को संपूर्ण सत्ता प्रदान नहीं की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत का मुख्य दोष यह है कि वह, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, सभी शक्तियों एक निश्चित मानव श्रेष्ठ में निहित कर देता है। संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत का मुख्य दोष यह है कि वह सभी शक्तियां एक निश्चित मानव श्रेष्ठ में निहित कर देता है। जैसा कि ऑस्टिन कहता है कि यदि एक निश्चित मानव प्रभु जो अपने सिवा किसी अन्य प्रभु की आज्ञा का पालन करने का आदि नहीं है, बल्कि जो समाज के अधिकांश समूहों से स्वाभाविक रूप में आज्ञा पालन कर, प्राप्त करता है, तो वह निश्चित मानव प्रभु उस समाज में प्रभु सत्ताधारी है और वह समाज उस उच्च मानव सहित राजनीतिक व स्वतंत्र समाज होगा और वह समाज राजनीतिक व स्वतंत्र समाज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत का प्रमुख प्रवक्ता था? तो इसका answer option D Austin. John Austin के अतिरिक्त बोंदा और बेंथम ने भी संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत का समर्थन किया था, किंतु ऑस्टिन ने अपनी प्रसिद्ध रचना लेक्चर्स ऑन ज्यूरिस्प्रूडेंस में इस सिद्धांत का विस्तार से वर्णन किया है, इसलिए इन्हें संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत का प्रमुख प्रवक्ता माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पांच सौ पिचासीवां प्रश्न, किस देश के चिंतकों में संप्रभुता को सरकार के एक अंग के रूप में निहित करने की सामान्य प्रवृत्ति है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए इंग्लैंड। इंग्लैंड में संसदीय संप्रभुता के कारण कहा जाता है कि संप्रभुता सरकार के एक अंग के रूप में विधायिका में विद्यमान है और ज्ञातव्य है कि इंग्लैंड में संसदीय संप्रभुता के सिद्धांत को अपनाया गया है। संसद ही शक्ति का अंतिम स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, यह मत किसका है कि संप्रभु बिना जनता की सहमति के कर नहीं लगा सकता है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए बोंदा।
बोंदा ने लिखा है कि संप्रभु किसी व्यक्ति से उसकी स्वीकृति के बिना उसकी संपत्ति नहीं छीन सकता। संप्रभु को बिना जनप्रतिनिधि सभाओं की राय के कर लगाने का अधिकार भी नहीं है, क्योंकि बोंदा व्यक्तिगत संपत्ति को पवित्र मानता है, अतः उसका अपहरण नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संसदात्मक शासन में वैधानिक संप्रभु कौन होता है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी, संसद। संसदीय शासन में सामान्यतः संसद को संप्रभु माना जाता है, अर्थात संसद सर्वोच्च होती है तथा समस्त विधि का स्रोत भी होती है। यद्यपि कि संसदीय संप्रभुता का सिद्धांत ग्रेट ब्रिटेन में ही अपनाया जाता है, क्योंकि अन्य संसदीय शासन व्यवस्था में संविधान की सर्वोच्चता को अपनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पांच सौ अट्ठासीवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक एकीकृत सत्ता की आवश्यकता का बचाव नहीं करता है? तो इसका आंसर है option C, Crabbe. Bonda, Hobbes तथा ऑस्टिन एकलवादी संप्रभुता के समर्थक हैं तथा एकीकृत सत्ता का समर्थन करते हैं, जबकि Crabbe, Duguit, Laski, Cole, Lindsay, Figgis, Maitland, Grieg आदि संप्रभुता के बहुलवाद का समर्थन करते थे। क्रैब ने लिखा है कि राज्य विधि का नहीं वरन विधि राज्य का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन एक सही है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी वैधानिक संप्रभु राजनैतिक संप्रभु की इच्छा के विरुद्ध कार्य नहीं कर सकता। तो इसका विस्तार रूप हम देख लेते हैं। वर्तमान राज्य लोकतांत्रिक है और सरकारें संप्रभुता मनमानी नहीं कर नहीं कर सकते। वैधानिक संप्रभु राजनैतिक संप्रभु की इच्छा के बिना कार्य नहीं कर सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पांच सौ नब्बे प्रश्न, निम्न में से किस का विचार है कि संप्रभुता ईश्वरीय तथा प्राकृतिक कानूनों से सीमित है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए बोंदा। राजनैतिक चिंतन के क्षेत्र में संप्रभुता शब्द का प्रयोग और इसे व्याख्यात करने का श्रेय जीन बोंदा को दिया जाता है। उनके अनुसार संप्रभुता नागरिकों और प्रजाजनों के ऊपर ऐसी सर्वोच्च शक्ति है जिस पर कानून का कोई नियंत्रण नहीं है, किंतु संप्रभुता की सर्वोच्चता स्थापित करने के पश्चात भी बोंदा स्पष्ट करता है कि ईश्वरीय कानून प्राकृतिक कानून और संवैधानिक कानून के विरुद्ध संप्रभु कानून नहीं बन सक, बना सकता, संप्रभु कानून नहीं बना सकता, अर्थात ये संप्रभुता की सीमाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलवादी चिंतक सामान्यतः राज्य को निम्न एक रूप में व्यक्त करते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए समुदायों का समुदाय। राज्य के बहुलवादी सिद्धांत का अंतिम निष्कर्ष राज्य की शक्ति का परिसीमन है। बहुलवाद के अनुसार जो सिद्धांत राज्य की संप्रभुता को सीमित कर देने अथवा उसको अन्य समुदायों के पक्ष में समर्पण की मांग का समर्थन करता है वह बहुलवाद का सिद्धांत कहलाता है। इस प्रकार बहुलवादी राज्य को समुदायों का समुदाय मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलवादियों के अनुसार राज्य का मुख्य कार्य है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, विभिन्न समूहों तथा समुदायों की गतिविधियों में सामंजस्य स्थापित करना। बहुलवादियों के अनुसार राज्य का मुख्य कार्य विभिन्न समूहों तथा समुदायों की गतिविधियों में सामंजस्य स्थापित करना है। वैसे तो समाज के अन्य समुदाय भी राज्य के समान ही संप्रभु शक्ति के भागीदार है, किंतु समुदायों और व्यक्तियों के मध्य विवादों के निस्तारण संबंधी महत्वपूर्ण कार्य राज्य को ही करना पड़ता है। बहुलवादी इसलिए राज्य को सामंजस्यकारी संस्था मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पांच सौ तिरानवे प्रश्न, निम्न में से किस कथन का संबंध बहुलवाद से नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है। राज्य एक दैवी सत्ता है। हीगल का मत है कि राज्य पृथ्वी पर ईश्वर की चरम अभिव्यक्ति है। ईश्वर ने अपने दैवी इच्छा को प्रकट करने के लिए राज्य को अपना साधन बनाया है तथा राज्य पृथ्वी पर विद्यमान एक दैवी विचार एवं पृथ्वी पर ईश्वर का पदार्पण है। हीगल ने इस विचार का संबंध बहुलवाद से नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पांच सौ चौरानवे प्रश्न, जो विचारक राज्य को संघों का संघ मानते हैं उन्हें, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, बहुलवादी कहा जाता है। इसका विस्तार रूप हम देख लेते हैं। बहुलवादी राज्य को संघों का संघ मानते हैं क्योंकि राज्य के बहुलवादी सिद्धांत का अंतिम निष्कर्ष राज्य की शक्ति का परिसीमन है। बहुलवाद के अनुसार जो सिद्धांत राज्य की संप्रभुता को सीमित कर देने अथवा अन्य संस्थाओं के पक्ष में समर्पण की मांग का समर्थन करता है वह बहुलवाद का सिद्धांत कहलाता है। दूसरे शब्दों में बहुलवादियों का विश्वास है कि राज्य को व्यक्ति से अपने आदेश का पालन कराने का कोई जन्मसिद्ध अधिकार नहीं है। बहुलवादी चाहते हैं कि राज्य संप्रभुता के अपने अधिकारों का परित्याग करके और शेष सीमित अधिकारों से सीमित है। इस प्रकार बहुलवादी राज्य को समुदायों का समुदाय मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास पांच सौ पिचानवे प्रश्न, बहुलवादी पक्षधर है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, राज्य की शक्ति में कटौती के। बहुलवादी विचारधारा के अनुसार राज्य सत्ता संप्रभु और निरंकुश नहीं है। समाज में विद्यमान अनेक समुदायों का अस्तित्व राज्य सत्ता को सीमित कर देता है। व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए केवल राज्य की ही सदस्यता स्वीकार नहीं करता, बल्कि राज्य के साथ साथ दूसरे अनेक समुदायों और संघों की सदस्यता भी स्वीकार करता है। ऐसी स्थिति में एकमात्र राज्य को संपूर्ण सत्ता प्रदान नहीं की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलवादियों के अनुसार राज्य की शक्ति का स्वरूप कैसा है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, सापेक्ष।
बहुलवादी राज्य को भी अनेक सामाजिक संस्थाओं की तरह एक संस्था मानते हैं और वे सभी में शक्तियों का बंटवारा करते हैं। राज्य के बहुलवादी सिद्धांत वे सिद्धांत हैं जो राज्य प्रभुसत्ता के परंपरागत सिद्धांतों का खंडन करते हैं, परंतु साथ ही राज्य को समाज की एक आवश्यक संस्था भी मानते हैं। वह चाहते हैं कि राज्य का अस्तित्व तो बना रहे, परंतु उसे असीम प्रभुसत्ता से वंचित कर दिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलवादी चिंतक सामान्यतः राज्य को निम्न में से एक के रूप में व्यक्त करते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, समुदायों का समुदाय। बहुलवादी राज्य के एक तत्वीय स्वरूप और उसकी अखंड प्रभुसत्ता का खंडन करके उसे समाज की अन्य संस्थाओं के समकक्ष रखा और सामाजिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए राज्य के साथ साथ अन्य सामाजिक संस्थाओं की ओर ध्यान देने की प्रेरणा दी। बहुलवादी चिंतक सामान्यतः राज्य को समुदायों का समुदाय मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन राज्य की बहुलवादी अवधारणा नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, एक एकत्व परक संप्रभुता की अवधारणा। बहुलवादी अवधारणा एकलवादी संप्रभुता की अवधारणा की प्रतिक्रिया स्वरूप अस्तित्व में आया। यह अवधारणा एकलवाद को एक विनाशकारी अथवा निष्फल सिद्धांत मानता है, अतः उत्तर सी गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलवाद के अनुसार कुल मिलाकर राज्य, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी। जीवन की सर्वसमाहारक योजना का समन्वय करने वाला होने के कारण संघों के मध्य सर्वश्रेष्ठ स्थान रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 600 प्रश्न है, निम्नलिखित में से यह मत किसका है कि संप्रभुता एक अखंड वस्तु है, उसे विभाजित करना उसे विनष्ट कर देना है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, कैलहन। संप्रभुता एक अन्य प्रमुख लक्षण उसकी अविभाज्यता है। संप्रभुता पूर्ण है, उसे विभाजित करने का अर्थ उसे नष्ट करना अथवा एक से अधिक राज्यों की रचना करना है। इस संबंध में कॉलहन या कैलहन ने लिखा है कि संप्रभुता एक पूर्ण वस्तु है। जिस प्रकार हम एक अर्ध वर्ग अथवा एक अर्ध त्रिभुज की परिकल्पना नहीं कर सकते, उसी प्रकार अर्ध अथवा तिहाई संप्रभुता की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से किसने इस दृष्टिकोण का खंडन किया कि संप्रभुता अविभाज्य है? तो इसका answer option B, Laski. Laski के अनुसार राज्य संघात्मक है, अतः संप्रभुता को भी संघात्मक होना चाहिए। इस प्रकार लॉस्की ने संप्रभुता को विभाज्य माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, नीचे दिए गए जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी, अंतर्राष्ट्रीय विधि के जनक ह्यूगो ग्रोशियस संप्रभुता के एकलवादी स्वरूप को स्वीकार करते हैं तथा राज्य की सर्वोच्च शक्ति पर किसी प्रकार के नियंत्रण को स्वीकार करते हैं। वे बोंदा की भांति संप्रभु शक्ति पर ईश्वरीय कानून, प्राकृतिक कानून और राष्ट्रों के कानून का नियंत्रण नहीं मानते। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, जहां शक्ति के विविध केंद्र होते हैं तथा जहां शक्ति व्यापार रीति से वितरित रहती है उससे एक बहुलवादी समाज कहा जाता है जो निरंकुशता को निरंकुशता को रोकता है। इस बहुलवादी दृष्टिकोण को प्रतिपादित किया है किसने? तो इसका आंसर होगा option C James Madison. James Madison ने बहुलवादी दृष्टिकोण को प्रतिपादित करते हुए कहा है कि जहां शक्ति के विविध केंद्र होते हैं तथा जहां शक्ति व्यापार रीति से वितरित रहती है उसे एक बहुलवादी समाज कहा जाता है जो निरंकुशता को रोकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास चार छह सौ चार प्रश्न है। यह दृष्टिकोण की विधि समाज के औचित्य की धारणा को प्रतिबिंबित करती है, यह संकेत करता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। बेंथम और ऑस्टिन द्वारा प्रतिपादित सकारात्मक कानून की धारणा में ही संप्रभुता का स्वरूप प्रकट होता है, जिसके अंतर्गत यह माना जाता है कि संप्रभुता का आदेश ही कानून है। समाज के औचित्य को निर्धारित करने में संप्रभु शक्ति सक्षम है, अतः उसका आदेश या कानून समाज के औचित्य का प्रतिबिंब है। अतः संप्रभुता का विधिक सिद्धांत इस दृष्टिकोण की ओर संकेत करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 605 प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें संप्रभुता नहीं पाई जाती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी जनमत। संप्रभुता राज्य का गुण है और यह संसद, सम्राट तथा निर्वाचक गण में पाई जाती है। संप्रभुता जनमत में नहीं पाई जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से किसने यह विचार व्यक्त किया था कि यदि संप्रभुता की संपूर्ण धारणा का परित्याग कर दिया जाए तो यह राजनीति विज्ञान के लिए स्थायी रूप से लाभदायक सिद्ध होगा? तो इसका आंसर ऑप्शन बी लॉस्की। इसका विस्तार रूप हम देख लेते हैं। दिया गया कथन लॉस्की का है। ए डी लिंडसे के अनुसार यदि हम वस्तु स्थिति की ओर देखें तो यह सर्वथा स्पष्ट हो जाएगा कि प्रभुसत्ता संपन्न राज्य का सिद्धांत धराशायी हो चुका है। अर्नेस्ट बार्कर के अनुसार प्रभुसत्ता संपन्न राज्य की मान्यता जितनी निर्जीव और निरर्थक हो गई है उतनी और कोई राजनीतिक संकल्पना ना हुई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 607 प्रश्न है, यह किसने कहा था कि संप्रभुता के सिद्धांत को राजनीतिक सिद्धांत से हटा देना चाहिए?
तो इसका आंसर ऑप्शन सी क्रैब। राज्य के बहुलवादी सिद्धांत राज्य प्रभुसत्ता के परंपरागत सिद्धांतों का खंडन करते हैं, परंतु साथ ही राज्य को समाज की एक आवश्यक संस्था भी मानते हैं। राज्य प्रभुसत्ता के संदर्भ में ह्यूगो क्रैब ने कहा है कि प्रभुसत्ता की धारणा को राजनीतिक सिद्धांत से निकाल देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता के विभाजन के विचार के प्रतिपादक है। तो इसका आंसर ऑप्शन सी बहुलवादी। बहुलवाद राज्य के एक तत्वीय स्वरूप और उसकी अखंड प्रभुसत्ता का खंडन करके उसे समाज की अन्य संस्थाओं के समकक्ष रखा और सामाजिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए राज्य के साथ साथ अन्य सामाजिक संस्थाओं की ओर ध्यान देने की प्रेरणा दी। राज्य के बहुलवादी सिद्धांत वे सिद्धांत हैं जो राज्य प्रभुसत्ता के परंपरागत सिद्धांतों का खंडन करते हैं, परंतु साथ ही राज्य को समाज की एक आवश्यक संस्था भी मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से कौन बहुलवाद को बहु भविष्यकालीन बहुलवाद को भविष्यकालीन भविष्यवाणी मानता है? तो इसका आंसर होगा option A Miss Follett. Miss Follett बहुलवाद को भविष्यकालीन भविष्यवाणी मानती है। अर्नेस्ट बार्कर ने समूह के यथार्थ व्यक्तित्व की संकल्पना को तो नहीं अपनाया जिसका प्रतिपादन ग्रीके मैटलैंड ने किया था, फिर भी उसने उनके सिद्धांत की मुख्य मान्यताओं को स्वीकार किया है। वे ये है कि इन समूहों को अस्तित्व में लाने का श्रेय राज्य को नहीं बल्कि वे पहले से ही विद्यमान होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं जिनमें एक को कथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो कथन ए है, एकलवादी सिद्धांत की मान्यता है कि विधि संप्रभु का आदेश है, और कारण आर दिया गया है, एकलवादी सिद्धांत की मान्यता है कि संप्रभु सर्वशक्तिमान है। तो उपरोक्त दोनों कथनों के संदर्भ में निम्न में से कौन सही है? तो इसका आंसर होगा option A. Option A option A और आर दोनों सही है और ए और ए की सही व्याख्या आर करता है। इसका विस्तार रूप हम देख लेते हैं। एकलवादी सिद्धांत की मान्यता है कि विधि संप्रभु का आदेश है। एकलवादी सिद्धांत की मान्यता है कि संप्रभु सर्वशक्तिमान है। कानून की दृष्टि से राज्य की सत्ता अनन्य, सर्वोच्च और असीम है। यही कारण है कि ऑस्टिन के प्रभुसत्ता सिद्धांत को एकलवादी सिद्धांत कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 611 प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता शब्द का प्रयोग ना कर सर्वोच्च शक्ति का प्रयोग करता है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी लॉक।
लॉक संप्रभुता शब्द का प्रयोग न कर सर्वोच्च शक्ति का प्रयोग करता है। लॉक राज्य की संप्रभुता को सीमित मानता है और उसी के आधार पर सरकार के स्वरूप, कार्यों और उनकी सीमाओं का निर्धारण करता है। लोकप्रिय संप्रभु सत्ता के आधार पर लॉक ने यह घोषित किया है कि अंततः प्रभुसत्ता शासक में नहीं, जनता में निहित होती है और जनता ही कुछ विशेष उद्देश्यों की पूर्ति के लिए उसे शासक को प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, वास्तविक और कानूनी संप्रभुता, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, साथ साथ रह सकते हैं। वैधानिक प्रभुसत्ता वह सत्ता है जो विधान की दृष्टि से सर्वोच्च शक्ति है तथा राज्य में सारे कानून उसी के नाम से लागू तथा प्रचलित किए जाते हैं। वैध प्रभु कानूनी प्रभु के समान है, जबकि कानूनी प्रभुसत्ता अपनी शक्ति के लिए वास्तविक प्रभु पर निर्भर है। जैसे लोकतांत्रिक शासन प्रणाली में जनता ही वास्तविक प्रभु है, दोनों प्रभुता साथ साथ रह सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक को कथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो कथन ए है, मध्य युग में यूरोप में संप्रभुता की अवधारणा विकसित नहीं हो सकी, और कारण आर दिया गया है, मध्य युग में सामाजिक व्यवस्था विकेंद्रीकृत और ईसाइयत से व्याप्त थी। तो उपयुक्त दोनों वक्तव्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? तो इसका आंसर होगा option A. Option A, A और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। मध्ययुगीन यूरोप की राजनीतिक व्यवस्था सामंतवाद पर आधारित थी। इसी के अंतर्गत राज्य शक्ति स्थानीय जमींदारों, सामंतों और सरदारों में बटी रहती थी, जिन्हें अपना अपना पद उत्तराधिकार में प्राप्त होता था। इसी युग में संप्रभुता की अवधारणा विकसित नहीं हो सकी। मध्य युग में सामाजिक व्यवस्था विकेंद्रीकृत और ईसाइयत से व्याप्त थी। ईसाई लेखकों ने आध्यात्मिक और संसारिक जगत में जिस जिस अंतर का संकेत दिया था, उसने दो शक्तियों के सिद्धांत को जन्म दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, सूची एक तथा सूची दो को सम्मिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से अपना उत्तर चुनिए। तो सूची एक और ये सूची दो, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी। संप्रभु का आदेश ही कानून है, यह ऑस्टिन ने कहा। कानून केवल आदेश ही नहीं, एक अनुरोध भी है, ये लॉस्की ने कहा। संप्रभुता राज्य की सर्वोच्च शक्ति, सर्वोच्च इच्छा है, ये बिलोबी ने कहा। विधि निर्माण तथा उसे प्रभावकारी बनाने की दिन प्रतिदिन की क्रियात्मक शक्ति संप्रभुता है, ये विल्सन ने कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किस देश के राजनीतिक विचारकों में संप्रभुता को सरकार के एक अंग में निहित करने की प्रवृत्ति है? तो इसका आंसर होगा option C England. Option C England. England में संसदीय शासन व्यवस्था की स्थापना हुई है और वहां पर संसद सर्वोच्च है। संसद के बनाए हुए कानून को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। जैसा कि डिलोम्ब ने कहा है कि इंग्लैंड की संसद पुरुष को स्त्री और स्त्री को पुरुष बनाने के अतिरिक्त हर कार्य कर सकती है। और धातव्य है कि इंग्लैंड में लिखित संविधान नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, राजनीतिक बहुलवाद के अनुसार, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, समाज में शक्ति के विविध केंद्र होते हैं। राजनीतिक बहुलवाद के अनुसार समाज में शक्ति के विविध केंद्र होते हैं। उसने राज्य के एक तत्वीय स्वरूप और उसकी अखंड प्रभुसत्ता का खंडन करके उसे समाज की अन्य संस्थाओं के समकक्ष रखा और सामाजिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए राज्य के साथ साथ अन्य सामाजिक संस्थाओं की ओर ध्यान देने की प्रेरणा दी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, व्यवहारवादी राजनीतिक सिद्धांत में संप्रभुता का स्थान ले लिया है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, शक्ति, सत्ता तथा प्रभाव ने। व्यवहारवादी राजनीतिक सिद्धांत में शक्ति, सत्ता तथा प्रभाव ने संप्रभुता का स्थान ले लिया है। व्यवहारवादी उपागम के मुख्य उन्नायक अमेरिकी राजनीतिक वैज्ञानिक Robert A Dahl, David Easton और हाइज यूलो है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, रूसो के सामान्य संकल्प तथा ऑस्टिन के निश्चित संप्रभु शक्ति के सिद्धांतों में से किसने सामंजस्य स्थापित किया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, ग्रीन। रूसो के सामान्य संकल्प तथा ऑस्टिन के निश्चित संप्रभु शक्ति के सिद्धांतों में ग्रीन ने सामंजस्य स्थापित किया। उसने सामान्य इच्छा के अस्पष्ट स्वरूप को ऑस्टिन के निश्चित संप्रभु के समान स्पष्ट करने का प्रयास किया। इस संदर्भ में ग्रीन ने सामान्य इच्छा को तो प्रभुसत्ता संपन्न तो माना, किंतु उसे राज्य की इच्छा के साथ जोड़ दिया। ग्रीन उदार आदर्शवादी व्याख्या का समर्थन करते हुए अंततः राज्य को ही सर्वोच्च शक्ति युक्त बना देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, जब संप्रभुता सही हाथों में विद्यमान होती है तो स्वतंत्रता बढ़ जाती है, यह कथन किसका है? तो इसका answer option C, Berlin. Isaiah Berlin पुस्तक फोर एसे ऑन लिबर्टी के अनुसार जब संप्रभुता सही हाथों में होती है तो स्वतंत्रता बढ़ जाती है। बर्लिन ने तर्क दिया है कि राज्य केवल व्यक्ति की सकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा कर सकता है। सकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा करना राज्य के कार्य क्षेत्र में नहीं आता। नकारात्मक स्वतंत्रता यह मांग करती है कि व्यक्ति को अपने विवेक के अनुसार अपने मनपसंद रास्ते पर चलने से ना रोका जाए। सकारात्मक स्वतंत्रता यह अपेक्षा करती है कि व्यक्ति को अपने ऊपर पूरा नियंत्रण होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, हॉब्स का नाम सामान्यतः संप्रभु के निरंकुश शक्ति के जिस सिद्धांत के साथ जोड़ा जाता है वह वस्तुतः उसके व्यक्तिवाद का आवश्यक संपूरक था। किसने लिखा है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी, सेबाइन।
प्रश्न में दिया गया कथन जॉर्ज सेबाइन का है। सेबाइन ने हॉब्स की प्रशंसा करते हुए लिखा है कि अंग्रेजी भाषा भाषी जातियों ने जितने भी राजनीतिक राजनीतिक दर्शासनिक राजनीतिक दर्शासनिक उत्पन्न किए हैं, उनमें सबसे हॉब्स संभवतः महानतम है। और प्रोफेसर ऑक्सफोर्ड के अनुसार हॉब्स का लेवियाथन सबसे अधिक ही नहीं बल्कि केवल मात्र एक राजनीतिक ग्रंथ है जो अंग्रेजी भाषा में लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता युक्त है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी संघात्मक। संघात्मक राज्य संप्रभुता युक्त है। अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, भारत आदि राज्य संघात्मक राज्य हैं और संप्रभुता युक्त है। किसी भी राज्य के चार तत्व जनसंख्या, भूभाग, शासन संप्रभुता होते हैं और संप्रभुता प्रमुख तत्व होता है। यूएनओ संरक्षित राज्य, न्यायिक राज्य के पास संप्रभुता नहीं, अतः यह राज्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, यथार्थ प्रभुसत्ता का तात्पर्य है। तो इसके ऑप्शन ए है कानूनी प्रभुसत्ता, ऑप्शन बी है आदेशों का वास्तविक आज्ञा पालन, ऑप्शन सी है लोकप्रिय प्रभु प्रभुसत्ता और ऑप्शन डी है राजनीतिक प्रभुसत्ता। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी यथार्थ प्रभुसत्ता का तात्पर्य आदेशों के वास्तविक आज्ञा पालन से लगाया जाता है। और धातव्य है कि कानूनी प्रभुसत्ता का प्रतिपादन जॉन ऑस्टिन ने किया है। इसके अनुसार राज्य का आदेश ही कानून है, अर्थात यथार्थ प्रभुसत्ता को राज्य के आदेश के रूप में परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से कौन से वाद का यह तर्क है कि प्रभुसत्ता की अवधारणा को राजनीतिक सिद्धांत से हटा देना चाहिए? तो इसका आंसर ऑप्शन ए बहुलवाद। बहुलवादी विचारक राज्य के प्रभुसत्ता को स्वीकार नहीं करते। उनका मानना है कि राज्य भी अन्य समुदायों की भांति एक समुदाय है, अतः इसे सर्वोच्च स्थिति प्रदान नहीं किया जा सकता। इस तरह प्रभुसत्ता का राजनीतिक सिद्धांत में कोई स्थान नहीं है, ऐसा बहुलवादियों का मानना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 624वां प्रश्न, निम्न में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी, वह जो शक्ति का यथार्थ में प्रयोग करता है उसे वास्तविक संप्रभुता कहते हैं, ना कि नामधारी प्रभुसत्ता। वो धातव्य है कि संसदीय शासन व्यवस्था में कार्यपालिका दो प्रकार की होती है, पहली वास्तविक कार्यपालिका और दूसरी नामधारी कार्यपालिका। वास्तविक कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग जो करता है उसे वास्तविक संप्रभुताधारी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता पर ऑस्टिन के त्रुटिपूर्ण कथन को पहचानिए। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, तथ्य सम्मत एवं विधि सम्मत प्रभुसत्ता में ऑस्टिन भेद नहीं करता। दातव्य है कि ऑस्टिन ने कानून प्रभु संप्रभुता का समर्थन किया, कानूनी संप्रभुता का समर्थन किया। ऑस्टिन ने कहा है कि कानून उच्च अधिकारी द्वारा अधीनस्थ को दिया गया आदेश है, उसके लिए तथ्य सम्मत एवं विधि सम्मत प्रभुसत्ता एक ही है। यही कारण है कि ऑस्टिन को एकलवादी संप्रभुता का मुख्य प्रवक्ता माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता के सिद्धांत को किसमें व्यक्त किया गया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, वेस्टफेलिया की संधि 1648। इसका विस्तार रूप हम देख लेते हैं। संप्रभुता के सिद्धांत को वेस्टफेलिया की संधि 1648 में व्यक्त किया गया है। इस संधि में एक ऐसी व्यवस्था का जन्म हुआ है जिसे आधुनिक राज्य व्यवस्था कहते हैं। इसकी प्रमुख विशेषता थी सभी यूरोपीय राज्य स्वतंत्र और प्रभुसत्ता संपन्न हो गए और उन्हें समान दर्जा प्राप्त हो गया। प्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत में मुख्य रूप से किसका योगदान था? तो इसका answer option A, Arthur Fisher Bentley. Arthur Fisher Bentley एक अमेरिकी राजनीतिक वैज्ञानिक और दार्शनिक थे जिन्होंने राजनीतिक विज्ञान की व्यवहार पद्धति के विकास में योगदान दिया। बेंटले ने संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत में योगदान दिया। द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट 1908 इसकी चर्चित रचना है, इनकी चर्चित रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किसने संप्रभुता निरपेक्ष, अविभाज्य, अपरिहार्य और सतत है की वकालत की? तो इसका आंसर होगा option A, Thomas Hobbes. Thomas Hobbes ने राज्य की स्थापना के लिए सहमति के अलावा शक्ति को भी सर्वथा आवश्यक माना, इसलिए उसने प्रभुसत्ता की आवश्यकता पर बल दिया। हॉब्स के प्रभुसत्ताधारी को उसके शासित या प्रजाजन ना तो हटा सकते हैं ना दंड दे सकते हैं। हॉब्स ने अपने ग्रंथ लेवियाथन सोलह सौ इक्यावन में इस बात इस बात को स्वीकार किया है कि संप्रभुता निरपेक्ष, अविभाज्य, अपरिहार्य और सतत है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से किसने संप्रभुता के निरंकुश शासन के सिद्धांत का विस्तार किया था? तो इसका answer option C, Thomas Hobbes. Thomas Hobbes ने राज्य की स्थापना के लिए सहमति के अलावा शक्ति को भी सर्वथा आवश्यक माना। उसके अनुसार तलवार के बिना समझौते केवल शब्द मात्र है, अतः समझौते के क्रियान्वयन के लिए संप्रभुता का निरंकुश शासन आवश्यक है। यदि प्राकृतिक अवस्था की अराजकता से बचना है तो शासक को बलपूर्वक लोगों से संधि की शर्तों का पालन करवाना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निरंकुश संप्रभुता का सर्वाधिक सशक्त समर्थक था? तो इसका answer option A, Hobbes.
निरंकुश संप्रभुता का सर्वाधिक सशक्त समर्थक हॉब्स था। हॉब्स का मत है कि सामाजिक समझौते के परिणाम स्वरूप निरंकुश स्वेच्छाचारी सर्वोच्च सत्ताधारी राज्य का प्रादुर्भाव होता है। राज्य के ऊपर ना तो कोई प्रतिबंध होता है ना ही कोई नियंत्रण। उसके पास असीम शक्ति एवं अनियंत्रित अधिकार होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास छह सौ इकतीसवां प्रश्न, निम्न में से किस राजनीतिक चिंतक ने संप्रभुता को सर्वशक्तिमान सिद्धांत के रूप में विकसित किया? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए हॉब्स। हॉब्स ने संप्रभुता को सत्ता के बजाय शक्ति के रूप में वर्णित किया है। उसने संप्रभुता को दमनकारियों शक्तियों पर एकाधिकार के रूप में परिभाषित किया है। उस बात की वकालत की है कि यह शक्ति या तो एक व्यक्ति के अथवा व्यक्ति की एक संस्था के हाथ में होनी चाहिए। अतः हॉब्स ने संप्रभुता को सर्वशक्तिमान सिद्धांत के रूप में विकसित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास लोकप्रिय संप्रभुता की अवधारणा है, तो इसका answer option A, option A लोकप्रिय संप्रभुता का विचार आधुनिक लोकतंत्र का आधारभूत सिद्धांत है। इस धारणा के अनुसार अंतिम प्रभुसत्ता जनता में निहित होती है। लोकप्रिय संप्रभुता के विचार को मध्य युग में मार्सिलियो ऑफ पैडुआ और विलियम ऑफ ओकम आदि विचारकों द्वारा जन्म दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किसी भी समाज के लिए राजनीतिक एवं स्वतंत्र होने के लिए संप्रभुता एक पूर्व शर्त है, किसके अनुसार? तो इसका answer option A Austin. John Austin England का विधान शास्त्री था जिसने 1832 में प्रकाशित अपनी पुस्तक विधान शास्त्र पर व्याख्यान में संप्रभुता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। उसके अनुसार किसी भी समाज के लिए राजनीतिक एवं स्वतंत्र होने के लिए संप्रभुता एक पूर्व शर्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता के विचार का सबसे पहले प्रतिपादन किया गया, तो इसका आंसर ऑप्शन डी बोंदा के द्वारा। संप्रभुता की सर्वप्रथम व्याख्या जीन बोंदा के द्वारा की गई, जिसके अनुसार संप्रभुता नागरिकों एवं प्रजननों के ऊपर राज्य की सर्वोच्च शक्ति है, जिस पर कानून का कोई अंकुश ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से कौन संप्रभुता को एक निश्चित मानव श्रेष्ठ में समाहित करता है? तो इसका आंसर है option B Austin. Next question हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व राज्य को सर्वोच्च संस्था बनाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी संप्रभुता। ऑप्शन सी संप्रभुता। संप्रभुता राज्य को सर्वोच्च संस्था बनाता है। संप्रभुता राज्य का परम आवश्यक तत्व है। इसके अभाव में राज्य की कल्पना ही नहीं किया जा सकता। राज्य अपने इसी लक्षण के कारण आंतरिक दृष्टि से सर्वोच्च और बाह्य दृष्टि से स्वतंत्र होता है। संप्रभुता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग फ्रांसीसी विचारक जीन बोंदा ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, बहुलवादी विश्वास करते हैं, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, नाम मात्र की संप्रभुता में। बहुलवादी विचारधारा नाम मात्र की संप्रभुता में विश्वास करते हैं। बहुलवादी विचारक के अनुसार राज्य समाज का एक समुदाय है, अतः संप्रभुता केवल इसी में नहीं निहित होनी चाहिए, बल्कि अन्य समुदायों की भी सहभागिता होनी चाहिए। समाज में अनेक मानव संगठन या साहचर्य राज्य में स्वतंत्र अस्तित्व रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, संप्रभुता के सिद्धांत का सबसे पहले प्रतिपादन किया किसने? तो इसका आंसर ऑप्शन ए बोंदा ने। संप्रभुता के सिद्धांत का सबसे पहले प्रतिपादन जीन बोंदा ने किया था। इनके अनुसार संप्रभुता नागरिकों एवं प्रजाजनों के ऊपर राज्य की सर्वोच्च शक्ति है, जिस पर कानून का कोई अंकुश ना हो। संप्रभुता से तात्पर्य एक निश्चित क्षेत्र में राज्य की सर्वोपरि शक्ति है। संप्रभुता के दो पक्ष होते हैं, आंतरिक संप्रभुता और बाहरी संप्रभुता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से कौन एक संप्रभुता की विशेषता नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, अंतर्भावता। संप्रभुता एक पूर्ण और असीम शक्ति है। यह राज्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व है। इसी के आधार पर राज्य को अन्य समुदायों से अलग किया जाता है। संप्रभुता के लक्षणों में निरंकुशता, मौलिकता, सर्वव्यापकता, अपृथक्करणीयता, अनन्यता, अविभाज्यता, स्थायित्व एवं निरपेक्षता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास छह सौ चालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन प्रभुसत्ता के कानूनी सिद्धांत का लक्षण नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी विभाज्यता। ऑप्शन बी विभाज्यता। छह सौ इकतालीसवां प्रश्न है, ऑस्टिन ने अपने संप्रभुता के सिद्धांत का प्रतिपादन अपनी पुस्तक में किया। तो इसका आंसर होगा option C lectures on jurisprudence में। ऑस्टिन ने अपने संप्रभुता संबंधी सिद्धांत का प्रतिपादन अपनी पुस्तक लेक्चर्स ऑन जूरिस्प्रूडेंस 1832 में किया है। ऑस्टिन के प्रभुसत्ता सिद्धांत को एकलवादी सिद्धांत भी कहा जाता है। ऑस्टिन ने सकारात्मक कानून का सिद्धांत भी प्रस्तुत किया था, जो राज्य की कानूनी प्रभुसत्ता से जुड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किसने कहा कि संप्रभु राज्य के दिन अब लद चुके हैं? तो इसका answer option A, A D Lindsay. प्रमुख बहुलवादी विचारक ए डी लिंडसे का कहना है कि संप्रभु राज्य के दिन अब लद चुके हैं। दातव्य है कि बहुलवादी विचारक एकमात्र राज्य की संप्रभुता को स्वीकार नहीं करते। उनका मानना है कि राज्य भी अनेक समुदायों की तरह मात्र एक समुदाय है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, नागरिकता के बहुलवादी सिद्धांत का सर्वोत्तम प्रतिपादक कौन था? तो इसका answer option C B S Turner. नागरिकता के बहुलवादी सिद्धांत का सर्वोत्तम प्रतिपादक बी एस टर्नर है। इनकी पुस्तक है हैंडबुक ऑफ सिटीजनशिप स्टडीज।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास छह सौ चौवालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन लौकिक संप्रभुता का समर्थक नहीं है? तो इसका answer option A John Austin. John Austin लौकिक संप्रभुता का समर्थक ना होकर संप्रभुता के एकलवादी स्वरूप के भाष्यकार थे। ऑस्टिन कहते थे कि संप्रभु वह होता है जिसकी आज्ञा का पालन एक जन समूह द्वारा किया जाता है, जबकि वह आज्ञा पालन से मुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, कानूनी तथा राजनीतिक संप्रभुता के मध्य भेद किया गया था। तो इसका आंसर है option C A V Dicey द्वारा। कानूनी तथा राजनीतिक संप्रभुता के मध्य भेद किया गया था ए वी डाइसी द्वारा। डाइसी के शब्दों में विधिवेत्ता जिस प्रभुसत्ताधारी को मान्यता देता है उसके पीछे एक दूसरा प्रभुता सत्ताधारी छिपा रहता है, उसके सामने कानूनी प्रभुसत्ताधारी को झुकना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, इनमें से किसने बहुलवाद का समर्थन नहीं किया है? तो इसका आंसर होगा option D Hegel. Bev, Lindsay, Crabb ये सब बहुलवादी संप्रभुता के विचारक है, जबकि हीगल एकलवादी संप्रभुता का विचारक है। हेगल के द्वारा निरंकुश राज्य की अवधारणा का प्रतिपादन किया गया था और उन्होंने कहा था कि राज्य धरती पर ईश्वर का अवतरण है। बहुलवादियों ने कहा है कि हीगल का यह मत सत्ता का केंद्रीयकरण और राज्य के निरंकुशता का समर्थन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सी प्रसिद्ध रचना जॉन ऑस्टिन द्वारा लिखी गई है? तो इसका answer option C lectures on jurisprudence. The web of government MacIver ने लिखी है। Origin of the family, private property and the state Frederick Engels ने लिखी है। Lectures on jurisprudence John Austin ने लिखी है। द मॉडर्न स्टेट मैकाइवर ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, कानूनी संप्रभुता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो इसका आंसर ऑप्शन सी ऑस्टिन। छह सौ उनचास प्रश्न हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता के वैधानिक सिद्धांत का आलोचक नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी गवर्नर। और ये अंतिम प्रश्न हमारे सामने 650 प्रश्न, लोकमत का आवश्यक रूप से अभिप्राय है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी राय, जिसका उद्देश्य संपूर्ण समुदाय का कल्याण करना है। जनमत की मौलिक विशेषता यह है कि वह सार्वजनिक हित के अनुकूल हो। इसका उद्देश्य सारे समाज का हित होना चाहिए। किसी एक वर्ग विशेष या समूह विशेष के मत को जनमत नहीं कहा जा सकता है, भले ही वह बहुसंख्यक जनता का हो। यदि अल्पसंख्यकों के हितों के विरुद्ध है तो उसे जनमत की संज्ञा देना गलत होगा। जिस मत का उद्देश्य सारे समाज का हित करना हो वही जनमत कहला सकता है, यदि वह संपूर्ण समाज को भलाई की दृष्टि में रखे। तो दोस्तों, ये था राजनीतिक सिद्धांत Poltical Theory का पार्ट ई और इसके अंतर्गत संप्रभुता और बहुलवाद से संबंधित महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी सभी प्रश्नों के विस्तार पूर्वक हल इस वीडियो में आपको दिए गए। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे YouTube channel Dhamaka GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।